Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी भी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर्स एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट देखने के लिए या तो आपको किसी तरीके का कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा या कोई फीस देना पड़ेगी। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से ना सिर्फ आप लोग अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें, आपके कंसेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग और क्लैरिटी ज़्यादा अच्छे से आ सके, आप बढ़िया स्कोर कर सकें अपने एग्जामिनेशंस में, बट साथ ही साथ आप इस नॉलेज का इस्तेमाल कर कर अपने करियर्स में भी अच्छा अच्छा कर सकें, बढ़िया पदों पर पहुंचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोगों का भी अपना एक योगदान हो, आपका भी एक अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट पर हम भी अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो लास्ट सेशन में हम लोग पढ़ रहे थे हमारे class eleventh health and physical education के हमारे सब्जेक्ट की जो हमारी एनसीईआरटी की किताब है उसका फिफ्थ चैप्टर, जिसका नाम है Team Games. और इस फिफ्थ चैप्टर में हम लोगों ने लास्ट लेक्चर तक जो खो खो है उसके बारे में बातचीत कर कर खत्म कर दी थी। खो खो नाम का जो हमारा एक टीम गेम है वहां तक हम लोगों ने कई सारे वेरियस तरीके के Team Games वगैरह डिस्कस कर लिए थे। आज हम लोग एक और टीम गेम के बारे में बातचीत करेंगे। इनफैक्ट ये इस चैप्टर का आखिरी टीम गेम है जो हमको डिस्कस करना है और इस टीम गेम का नाम है volleyball. काफ़ी इंटरेस्टिंग गेम है, काफ़ी खेला जाता है, काफ़ी फेमस भी है। और फिर वही बात आ जाती है इंडिया में एज सच, क्योंकि प्रोफेशनली स्पोर्ट्स वगैरह को लेकर उतना ज़्यादा क्रेज़ नहीं रहा है। हालांकि अब माहौल धीरे धीरे बदल रहा है, मगर क्योंकि इंडिया में क्रिकेट अगर हम लोग स्पेसिफिकली हटा दें और एक दो गेम्स को और अगर हटा दें तो बहुत ज़्यादा दूसरे गेम्स के प्रति उतना एंथुसियाज्म कम से कम दस पंद्रह साल जो बीते हैं उसमें आपको देखने को नहीं मिलता था। या फिर दस पंद्रह साल पहले एज सच और और ज़्यादा जो है डल किस्म का थोड़ा सा माहौल इस चीज़ को लेकर हुआ करता था। अब क्योंकि माहौल बदल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है गेम्स के प्रति भी जो है एक ज़्यादा आपको रुझान देखने के लिए मिलता है और कई सारे लोग जो हैं प्रोफेशनली आपके कई सारे स्पोर्ट्स वगैरह में जा रहे हैं और अच्छा नाम कर रहे हैं अपने लिए भी और देश के लिए भी। देश के लिए भी काफ़ी सारे लॉरल्स वगैरह जीत रहे हैं। Volleyball भी उसमें से ही एक गेम है जिसके प्रति अब लोगों में रुझान आना शुरू हुआ है। पहले उतना रुझान नहीं था, उसका नतीजा ये हुआ है कि काफ़ी लोगों को आज भी जो है volleyball के उतने रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में अंदाज़ा नहीं है। जैसे हम लोगों ने देखा था कि आपके टेबल टेनिस के रूल्स एंड रेगुलेशंस वगैरह थे, उसके बारे में लोगों को उतना ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग या अंदाज़ा नहीं था। या फिर आपके बैडमिंटन के भी जो सीधे सेटों में कई बार जो बोल दिया जाता है कि आपने सीधे सेटों में हरा दिया या फिर टाई ब्रेकर तक मुकाबला गया, तो कई बार लोग वो भी नहीं समझ पाते हैं क्योंकि उतना ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर जो है आपका आ, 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 कह सकते हैं अवेयरनेस नहीं है या लोगों को उतना ज़्यादा उन रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में पता नहीं, क्योंकि उन खेलों को लेकर उतना रुझान नहीं था। कुछ हद तक वही नियति का volleyball के ऊपर भी अभी ये नहीं कह सकते कि लागू होती है, मगर हाँ टू एन एक्सटेंट एक वक्त तक जो है ये नियति volleyball के ऊपर भी लागू होती थी, जिसके कारण आज भी काफ़ी बड़े पैमाने पर लोगों को volleyball के रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में उतना अंदाज़ा नहीं है। तो ये जो हमारा सेशन रहने वाला है, इसमें हम लोग बेसिकली करेंगे क्या, इसमें हम लोग volleyball का गेम जो है उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में, उसका क्या ग्राउंड होता है, उसमें क्या क्या इक्विपमेंट लगते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। और साथ ही साथ इसको कैसे खेला जाता है, क्या इसमें जो प्लेयर्स वगैरह होते हैं, कितने प्लेयर्स होते हैं, किस तरीके से जो है इसके रूल्स वगैरह डिसाइड किए जाते हैं, कितने सेट्स होते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने सेशन में बातचीत करनी है। सो इंटरेस्टिंग सेशन रहने वाला है। ये गेम जो शायद हमने देखा है बट फिर भी हम लोग इसके सारे रूल्स एंड रेगुलेशन से परिचित नहीं है, उन सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को डिटेल में हम लोग आज के सेशन में देखने वाले हैं। तो now without any further ado here we start class 11th health and physical education का हमारा सब्जेक्ट, एनसीईआरटी की हमारी किताब, फिफ्थ हमारा चैप्टर Team Games और उसका लास्ट टॉपिक जिसका नाम है volleyball. चले शुरू करते हैं सर। तो सबसे पहली चीज़ जो हमको आज के सेशन में देखनी है वो है volleyball की हिस्ट्री क्या है, किस तरीके से ये गेम इवॉल्व हुआ, कौन-कौन से इसमें इंपॉर्टेंट या इंटरनेशनल फेडरेशंस वगैरह इन्वॉल्व हैं, कहाँ कहाँ पे कौन-कौन से इंटरनेशनल या इंपॉर्टेंट इवेंट्स वगैरह इस गेम से रिलेटेड हैं, एंड लास्टली ये ओलंपिक्स में इसका पदार्पण या फिर इसका डेब्यू कब हुआ, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बातचीत करेंगे। और उसके बाद में फिर इसके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस वगैरह हैं थोड़ा सा उस पर फिर हम लोग डिस्कशन वगैरह करेंगे। तो सबसे पहले हिस्ट्री ऑफ volleyball की बात करें तो पहली चीज़ तो ये कि volleyball खेला कैसे जाता है, या फिर जब हम बोलते हैं कि volleyball game है तो volleyball game से मतलब क्या, आप करते क्या हो इसमें। तो volleyball game जो है ये एक ऐसा गेम है जिसको दो टीमों के बीच में खेला जाता है, एक कोर्ट के ऊपर, और इन दोनों टीम्स वगैरह के बीच में एक नेट होता है जो इनको एक दूसरे से सेग्रीगेट करता है, और एक बॉल की मदद से इस गेम को खेला जाता है। अब जैसे यहाँ पर आपको ये जो फोटोग्राफ वगैरह दिखाया गया है, तो उस ये जो फोटोग्राफ है इसमें ये आपका नेट है जो दोनों टीमों को सेग्रीगेट कर रहा है, और इसके एक तरफ एक टीम है, एक तरफ एक टीम है, दोनों के बीच में इस बॉल के साथ में जो है मुकाबला वगैरह हो रहा है। कैसे हो रहा है वो आगे देखेंगे, मगर volleyball एक ऐसा एक ऐसा गेम है जिसमें कोर्ट के ऊपर एक नेट लगाकर दो हिस्से बनाए जाते हैं और उसमें फिर दो टीमें खड़ी होती हैं, एक दूसरे के खिलाफ फिर वो लोग कम्पीट करते हैं। क्या करते हैं, कैसे करते हैं, बात की बात है, उसको डिस्कस करेंगे। मगर volleyball से क्या मतलब, एक ऐसा गे, गेम जो दो टीमों के बीच में खेला जाता है, एक प्लेइंग कोर्ट के ऊपर खेला जाता है और दोनों टीमों के बीच में एक नेट जो है उनको एक दूसरे से अलग अलग करता है। अगर आज की तारीख में बात की जाए रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से, रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स की अगर आप बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल, सबसे ज़्यादा पॉपुलर और कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स के तौर पर जो है volleyball को आज की तारीख में जाना जाता है, माना जाता है। अब सवाल ये उठता है कि भाई स्पोर्ट्स वगैरह के तौर पर चलो आ, मान सकते हैं कि ये पॉपुलर गेम है, मगर ये रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स का क्या मतलब होता है? तो ये जो रिक्रिएशनल वर्ड यहाँ पर आया है इसका मतलब यह है, जैसे अगर आपने कोई इंटेंस फिजिकल एक्टिविटी वगैरह करी है, अब आप रिलैक्स होना चाहते हैं, अपना मूड फ्रेश करने के लिए अगर आप कोई गेम खेलना चाहते हैं, या फिर अगर आप लेट से वर्कआउट वगैरह कर, आ, करके काफ़ी ज़्यादा थक गए हैं, अब आप चाहते हैं थोड़ा सा रुकने के बाद में कि रिलैक्स होके बस माइंड सेट को आपका थोड़ा सा जो है आ, आ, आप किसी और तरफ डाइवर्ट करने के लिए कुछ खेलना चाहते हैं। अगर आप किसी हॉलीडे पर आए हुए हैं, आप रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ वगैरह में जो अलग अलग तरीके की रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ वगैरह करती की जाती हैं, उसी में से एक आपने बोला चलो यार ये वाला गेम खेलते हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है यहाँ पे रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स वगैरह का यूज़ किया गया है। यानी कि एक, एक ऐसा खेल जिसको आप एक हॉबी के तौर पर भी खेल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है उसमें आपको कॉम्पिटिटिव तौर पर ही खेलना पड़े, किसी को जीतना हारना ही होगा, मगर आप इसको हॉबी के तौर पर भी खेल सकते हैं। हर बार आप, आपको इसको कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से खेलने की ज़रूरत नहीं है। अब क्योंकि दूसरे गेम्स वगैरह में अगर आप देखोगे तो एक सर्टेन आपके प्लेयर्स वगैरह लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा इक्विपमेंट वगैरह लगता है। यहाँ पर उतने इक्विपमेंट की भी ज़रूरत नहीं है अगर आप रिक्रिएशनल पॉइंट ऑफ व्यू से खेलना चाहते हैं। एक नेट लगाई, भले अब कोर्ट वोर्ट है या नहीं है डजेंट मैटर, एक बस नेट टांगनी है, दो दो तीन तीन प्लेयर्स भी अगर हैं तो उसकी मदद से भी आप टाइम पास के लिए इसको खेल सकते हैं। इस वजह से अगर आप देखोगे बास्केटबॉल, volleyball, बाकी बास्केटबॉल वगैरह जो है या फिर आपके फुटबॉल हो गए, इन सब की अपेक्षा volleyball रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा फेमस है। इनफैक्ट आप जैसे बीच पर अगर आप चले गए, क्योंकि अंग्रेज़ों के यहाँ काफ़ी एक बीच कल्चर है, वो लोग कई बार अपनी जो वीकेंड्स वगैरह पर हैं बीच पर निकल जाते हैं, तो बीच पर चले गए आप, दो पोल्स आपने लगाए, नेट लगाई और जो भी हैं साथ में आपके दोस्त यार बंधु वहीं पर खेलना शुरू कर दिया, दूसरे जो लोग हैं उनको इन्वाइट कर लिया, खेलना शुरू कर गए। कोई जीतना हारने ऐसे मतलब नहीं है, मगर बस वो एक इंजॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा गेम हो जाता है। अब ये चीज़ बीच पर जो है volleyball या volleyball तो खेला जा सकता है, बास्केटबॉल या फुटबॉल ऐसा नहीं खेला जा सकता, तो इस वजह से भी जो है स्पोर्ट्स अपने आप में काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया। तो ये बात अपने को ध्यान रखनी है कि volleyball आज की तारीख में अगर देखा जाए कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो नहीं, मगर हाँ रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत सक्सेसफुल और पॉपुलर गेम है। ओरिजिनली ये गेम वगैरह जो है 1895 में इन्वेंट हुआ था। इस गेम को इन्वेंट किया था एक व्यक्ति ने जिसका नाम था William G Morgan. William G Morgan ने 1895 में इस गेम को डिस्कवर किया और जब इसको डिस्कवर किया गया था तब इसको volleyball नहीं कहा जाता था, तब इसका नाम था मिंटोनेट। मिंटोनेट जो है 1895 में विलियम जी मॉर्गन के द्वारा डिस्कवर किया गया, इन्वेंट किया गया, या फिर उन्होंने बोला कि इस, इस तरीके से भी आप एक गेम खेल सकते हैं। वक्त के साथ में फिर इवॉल्व होते होते इस गेम में और भी नए रूल्स एंड रेगुलेशंस बने और अल्टीमेटली फिर इसका नाम चेंज करके आपने volleyball रख दिया। अब ऑब्वियस ही बात है, गेम अगर बनेगा, फेमस होना शुरू होगा, लोग उसको खेलना शुरू करेंगे, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ के लिए भी होने लगा, कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स भी होने लगा, तो फिर किसी ना किसी एक संस्था की आपको ज़रूरत पड़ेगी या महसूस होगी जो इस गेम के रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए, ताकि इस गेम को कहीं पे भी आप खे, खेलें मगर उसमें एक स्टैंडर्डाइजेशन आपको देखने को मिले। और उसके बाद में इंटर आपका जो टीम्स वगैरह हैं स्कूल के लेवल पर, आपका स्टेट्स के लेवल पर, कंट्री के लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर, अलग अलग जगह फिर उसके आपके टूर्नामेंट्स वगैरह, मैचेस वगैरह करवाए जा सकें।
तो उसी के चलते 1947 में, जिस साल हमारा देश आज़ाद हुआ था, उसी साल एक संस्था की स्थापना की जाती है जिसका नाम है फेडरेशन इंटरनेशनल डी volleyball. इसको शॉर्ट में हम लोग कई बार एफ I V B भी बोलते हैं। Federation international de volleyball F I V V, ये वो संस्था है जो इंटरनेशनली आपका जो volleyball वगैरह है उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस और बाकी सारी चीज़ों को देखती है। और जैसे दूसरे आपके अलग अलग, जैसे फुटबॉल के लिए फीफा हो गई, क्रिकेट के लिए आईसीसी हो गई, उसी तरीके से आपका volleyball के लिए एफ I V V जो है इंटरनेशनल लेवल पर आपका volleyball से रिलेटेड जो भी आपकी चीज़ें वगैरह हैं उनको मैनेज करती है। अब volleyball federation of India Hindustan की अगर हम लोग बातचीत करें तो इंटरनेशनल लेवल पर हो गया, 1895 में ये बना था और 1947 तक इतना फेमस हो गया कि आपको एक इंटरनेशनल संस्था की जरूरत पड़ी। हिंदुस्तान में भी ये गेम आया, लोगों ने खेलना शुरू किया रिक्रिएशनल एक्टिविटी के तौर पर, कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स के तौर पर, और अल्टीमेटली फिर हिंदुस्तान में भी ज़रूरत महसूस की गई कि volleyball वगैरह को आ, के रूल्स एंड रेगुलेशंस और बाकी सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए एक संस्था की ज़रूरत आपको है। नतीजा क्या हुआ, 1951 में एक संस्था का, की स्थापना की जाती है, इसका नाम है volleyball federation of India, short में जिसको हम लोग वीएफआई बोलते हैं। जिस तरह से आपका एफआईवीबी जो है इंटरनेशनल लेवल पर volleyball को, को, को देखती है, उसको मैनेज करती है, उसी तरह से इंडिया में volleyball को मैनेज करने की जिम्मेदारी वीएफआई के ऊपर या फिर volleyball फेडरेशन ऑफ इंडिया के ऊपर आ जाती है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब एशियन गेम्स की बात की जाए तो एशियन गेम्स में volleyball को इंट्रोड्यूस किया गया था 1958 में, मगर तब ये सिर्फ पुरुषों के लिए या फिर पुरुषों की कैटेगरी में इसको, इसको शामिल किया गया था, यानी कि इसमें स्पर्धा वगैरह जो है, कम्पीट वगैरह जो है वो सिर्फ आपके मेल कर सकते थे, इसमें सिर्फ आपके मेन जो है वो कम्पीट कर सकते थे। बाद में 1962 में लगभग चार साल बाद महिलाओं के लिए भी जो है volleyball की, को इंट्रोड्यूस किया गया, फीमेल टीम्स वगैरह भी जो है volleyball की फिर बुलाई जाने लगी एशियन गेम्स में, और उन लोगों ने भी कम्पीट करना शुरू किया। उसके बाद में आपका अगर एफ I V V की बात कर लें, क्योंकि एफ I V V की जिम्मेदारी ये थी कि आपको volleyball वगैरह को जो है इंटरनेशनल लेवल पर बढ़ाना है, प्रचार प्रसार करना है, प्रमोट करना है। तो एफ I V V ने जो है मेंस की वर्ल्ड चैंपियनशिप 1949 में स्टार्ट कर दी थी और महिलाओं की 1952 में स्टार्ट कर दी थी। तो एफ I V V जो है वो आपका, जैसे हमारे यहाँ क्रिकेट का वर्ल्ड कप जो है वो आई सी सी करवाता है या फिर आपका फुटबॉल का वर्ल्ड कप फीफा कराता है, उसी तरह से आपके जो volleyball की वर्ल्ड चैंपियनशिप्स हैं मैन मैन एंड वुमेन दोनों की, वो एफ I V V की जिम्मेदारी है, वो लोग कराते हैं। 1949 में इन्होंने ये वर्ल्ड चैंपियनशिप मेन के लिए स्टार्ट कर दी थी और वुमेन के लिए 1952 में स्टार्ट कर दी थी। अब आती है सबसे बड़ी और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जिसने फिर volleyball का और ज़्यादा प्रचार प्रसार किया और volleyball को और ज़्यादा जो है लोगों तक पहुंचाने में मदद करी, वो था ओलंपिक्स में डेब्यू। तो volleyball जो है उसने ओलंपिक में अपना डेब्यू किया था टोक्यो ओलंपिक्स में 1964 में। 1964 के ओलंपिक्स में volleyball को एक इवेंट के तौर पर इसमें शामिल किया गया और उसके बाद से फिर क्योंकि अब कोई अगर कोई गेम वगैरह ओलंपिक्स में शामिल होता है तो उसके बाद में फिर आपकी कई सारे देश वगैरह जो हैं उसमें ओलंपिक्स के में क्वालिफाई करने के लिए अपनी टीमें तैयार करते हैं। तो यहाँ से फिर वो गेम जो है उसका प्रचार प्रसार होता है और अलग अलग देशों में अलग अलग आपके जो कैटेगरीज वगैरह हैं उसमें लोग बाग फिर उस गेम में शामिल होना शुरू होते हैं और उस गेम में फिर उस उस देश में उस गेम्स का, उस गेम का या फिर उस स्पोर्ट्स का कल्चर डेवलप होना शुरू होता है। तो volleyball ने ओलंपिक में डेब्यू किया था 1964 के टोक्यो टोक्यो ओलंपिक्स में और उसके बाद से फिर इसका प्रचार प्रसार होता चला गया, बढ़ता चला गया। चले अब हमको बात करनी है इसके कोर्ट्स के डायमेंशन की, जहां पर इस गेम को खेला जाता है। पहले हम लोग इसके कोर्ट डायमेंशंस की बातचीत करेंगे और उसके बाद में फिर आ, हम आगे देखेंगे आ, बाकी सारी चीज़ों के बारे में, क्योंकि जब जब तक हम लोग इसके कोर्ट को नहीं समझेंगे तब तक फिर इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस और जो आपके प्लेयर्स वगैरह हैं उनकी पोजीशन को समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। चले अगर हम लोग एक आ, एक अगर हम एकदम लेमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो volleyball का कोर्ट कुछ इस तरीके का दिखता है। इस तरीके से आपका एक नेट होता है। इंडोर में भी आप इसे खेल सकते हैं, आउटडोर में भी खेल सकते हैं, बट जनरली इसके आ, आपको दोनों तरह के जो हैं कह सकते हैं यहाँ पर आपका दोनों तरीके के जो हैं आपको सेटअप देखने के लिए मिलते हैं। इंडोर के भी आपके स्टेडियम्स वगैरह हैं जहाँ पे volleyball होता है और आउटडोर के भी इस तरीके के स्टेडियम्स वगैरह बनाए जाते हैं। जनरली इंडोर में खेला जाता है मगर तो अगर आप एक लेमैन के तौर पर देखें तो इसका जो कोर्ट है कुछ इस तरह से दिखता है। एक इंडोर कोर्ट है, एक आपका नेट बना हुआ है, उसने कोर्ट को दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है और उसके ऊपर गेम होता है। अब इसका अगर हम लोग लाइन डायग्राम देखें तो वो कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है आपको, ठीक है जी। इस तरीके का पूरा का पूरा आपका कोर्ट होता है। डायमेंशंस वगैरह भी हम लोग आगे देखेंगे, मगर अगर आप इसका टॉप व्यू देखें लाइन, अगर आप लाइन डायग्राम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं और एक और आपका लाइन डायग्राम जिसमें आपका स्पेसिफिकेशंस वगैरह बताई गई हैं कोर्ट वगैरह की, वो कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिलता है। ये आपका बीच में नेट लगा हुआ है, अलग अलग जो लाइंस बनी हुई हैं उसके नाम लिखे हुए हैं और बाकी सारे जो डायमेंशंस वगैरह बताए गए हैं वो सब लिखे हुए हैं। अब ये जो हमारा आपका डायग्राम है, इस पर्टिकुलर डायग्राम के रिस्पेक्ट में हमको इसके जो अलग अलग डायमेंशंस वगैरह हैं उनको देखना है, उनको स्टडी करना है। तो चले अब हम लोग कोर्ट डायमेंशंस वगैरह को देखना शुरू करते हैं। तो अब हम लोग बातचीत करते हैं कोर्ट के, आपका जो volleyball का कोर्ट है इसके डायमेंशंस के बारे में। तो जैसा हमने देखा था कि मैक्सिमम आपके जो Team Games हैं, इनफैक्ट इंडिविजुअल गेम्स भी जो आपके कोर्ट्स वगैरह पे खेले जाते हैं, जनरली हमने देखा था कि उनके जो ग्राउंड या उनके जो कोर्ट होते हैं वो रेक्टेंगल होते हैं। वही बात आपका volleyball के कोर्ट पर भी लागू होती है। volleyball का जो हमारा कोर्ट है ये भी रेक्टेंगुलर शेप का है और इसके जो डायमेंशंस हैं वो है 18 इंटू नाइन मीटर। मतलब ये कि जिस कोर्ट पर volleyball खेला जाता है वो कोर्ट रेक्टेंगुलर शेप का होता है, लेंथ है उसकी 18 मीटर और ब्रेड्थ है उसकी, या फिर आप विड्थ बोलना चाहें 9 मीटर के आसपास। यानी कि आपका कोर्ट कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। 18 मीटर की उसकी लेंथ हो गई और ये आपका 9 मीटर की जो है उसकी विड्थ हो गई।
आ, इसके चारों तरफ अब जो है आपको एक फ्री जोन देखने के लिए मिलता है और ये फ्री जोन जो है आपकी साइड लाइन से 5 मीटर का होता है और आपका और आपका जो एंड लाइंस वगैरह है उससे 6.5 मीटर का होता है। फ्री जोन का मतलब क्या, यानी कि लेट से अगर आपका इतना एरिया मैंने इस कोर्ट के आसपास में फ्री जोन बोल दिया, वैसे ऐसा होता नहीं है मगर बस मैं आपको बताने समझाने के लिए बता रहा हूं कि अगर ये आपका कोर्ट है और मैंने ये बोल दिया कि भाई इसके चारों तरफ ये जो एरिया है ये फ्री जोन है, इसका मतलब ये कि कोई भी व्यक्ति इतने इलाके में प्लेयर्स के अलावा खड़ा नहीं हो सकता। जो आपके कोर्ट पे प्लेयर्स मौजूद हैं उसके अलावा कोई भी इतने एरिया में नहीं हो सकता। अगर किसी को खड़ा होना है तो इसके बाहर ही आप खड़े हो सकते हो, इसके अंदर आप नहीं आ सकते। हालांकि इसका जो फ्री जोन है ऐसा नहीं होता, इसका फ्री जोन कुछ इस तरह से होता है। ये आपका कोर्ट हो गया, लेट से ये 18 मीटर हो गया, ये 9 मीटर हो गया। अब ये जो आपकी साइड लाइंस वगैरह हैं, यहां से 6 पॉइंट, यहां से 5 मीटर तक का डिस्टेंस और आपकी जो एंड लाइंस है वहां से 6.5 मीटर, इतना एरिया आप निकाल लो। 5 मीटर यहां से, 5 मीटर यहां से, 6.5 मीटर यहां से, 6.5 मीटर यहां से। अब जो भी एरिया बनता है ये आपका फ्री जोन हो जाएगा। इतने में प्लेयर्स के अलावा, प्लेयर्स को छोड़ के जो कोर्ट पे मौजूद है इतने एरिया में कोई और बंदा खड़ा नहीं हो सकता। एक दूसरा जो पॉइंट है, the height of the free playing space above the playing area from the playing surface shall be 12.5 metre. इसका मतलब यह है कि ये जो कोर्ट है जिसके ऊपर आप खड़े होकर अल्टीमेटली बॉल को मारोगे, जंप करोगे और सारी चीजें हैं, इसमें भी आपने जो ये वर्टिकल हाइट है एक सर्टेन लिमिट आपने रख रखी है कि इतनी हाइट तक ही जो है हम लोग प्लेइंग एरिया मानेंगे, उसके ऊपर अगर बॉल चली गई या फिर उसके उससे ज्यादा अगर आपने जंप मार दिया तो फिर उसको जो है कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो जो प्लेइंग स्पेस है आपका, ये जो कोर्ट है जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इस प्लेइंग कोर्ट के ऊपर आप 12.5 मीटर तक की जो हाइट है ये प्लेइंग हाइट मानी जाती है। प्लेइंग सरफेस के ऊपर ये जो है आपका प्लेइंग एरिया माना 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 जाता है, या फिर ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपकी जो बॉल वॉल आपने मारी है वो 12.5 मीटर की हाइट के अंदर ही अंदर रहनी चाहिए। तो प्लेयर्स वगैरह भी जो है थोड़ा अंदाजा वगैरह रखते हैं इस चीज का, अगर उससे ज्यादा हुआ तो फिर उसके नुकसान है, उसके भी फिर अपने पेनल्टीज वगैरह होती हैं। तो यहां पर जिस तरह से आपका जो यहां पर ध्यान रखने वाली बात है, अभी तक ये चीज किसी दूसरे गेम में निकल कर नहीं आई है कि यहां पर आपका जो डायमेंशंस वगैरह हैं कोर्ट के या जो डिसाइडेड लाइंस वगैरह हैं उसके बाहर आप चले गए तो, तो ही जो है आपके ऊपर फॉल्ट या फिर पेनल्टी वगैरह की बात नहीं की गई। अगर एक सर्टेन हाइट जो है प्लेइंग एरिया जिस पे आप खड़े होकर खेल रहे हैं उसमें एक सर्टेन हाइट से भी ऊपर अगर आप निकल जाते हैं, वो हाइट कितनी है 12.5 मीटर, तो भी जो है फिर आपको फॉल्ट या फिर पेनल्टी वगैरह हो सकती है या फिर आपके ऊपर कुछ फाउल वगैरह जो है हो सकता है। ये हाइट 12.5 मीटर मानेगी, तो याद रखिएगा। और इस हाइट को क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है फ्री प्लेइंग स्पेस। तो volleyball में जो आपका कोर्ट वगैरह है उस पर 12.5 मीटर की जो है का जो एरिया है, 12.5 मीटर की हाइट तक का जो एरिया वगैरह है इसको आपका प्लेइंग स्पेस वगैरह माना जाता है। और ये कहां से कैलकुलेट किया जाता है, प्लेइंग सरफेस से। मतलब ये कि ये जो कोर्ट की वाली सरफेस है यहां से 12.5 मीटर कैलकुलेट किया जाता है, ना कि नेट वगैरह से। इसको याद रखिएगा, प्लेइंग सरफेस वगैरह आपका जो प्लेइंग एरिया वगैरह है प्लेइंग सरफेस की प्ले यानी कि जो जमीन पर है यहां से जो है कैलकुलेट किया जाता है।
अगला पॉइंट आता है इसमें attack line. Attack line is 3 metre from the axis of the centre line which marks the front zone. अब ये अटैक लाइन क्या चीज है जो 3 मीटर है सेंटर लाइन से, इसको समझने के लिए हमको देखना पड़ेगा डायग्राम। तो पहले अब हम लोग इसका डायग्राम देखते हैं, उसके बाद में फिर इसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। ये एक तरफ का कोर्ट है, ये आपका पूरा का पूरा कोर्ट है, रेक्टेंगुलर शेप में, 18 मीटर इसकी लेंथ है, 9 मीटर इसकी विड्थ है। अब इसमें एक तरफ की जो टीम है उसका जो कोर्ट है, उसकी जो सेंटर लाइन है, उस सेंटर लाइन से 3 मीटर पर एक लाइन बनाई गई है, इसको बोला जाता है अटैक लाइन। और आपके जो प्लेयर्स वगैरह अटैक करते हैं, आगे जब हम लोग रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़ेंगे तब ये चीज ज्यादा क्लियर होगी, ये इस पर्टिकुलर लाइन पे या फिर इस लाइन के आगे से ही जो है किया जाता है। तो ये अपने को ध्यान रखना है इस बात को कि एक तरफ का कोर्ट, उस एक तरफ के कोर्ट में आपकी एक सेंटर लाइन, उस सेंटर लाइन से 3 मीटर के डिस्टेंस पर एक लाइन होती है जिसको बोला जाता है अटैक लाइन। यही बात जो है इसी अटैक लाइन का जिक्र आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है। Attack line is 3 metre from the axis of the centre line, यानी कि सेंटर लाइन आपने बनाई, आपका ये पूरा का पूरा कोर्ट आपने बनाया, इसमें आपका नेट बीच में लगा हुआ है। उसके बाद में जो आपकी लाइन, आपने एक सेंटर लाइन ड्रॉ करी है और उससे फिर 3 मीटर के डिस्टेंस पर आपने एक अटैक लाइन बनाई है, उस अटैक लाइन की बात जो है यहां पर हो रही है। अब ये जो अटैक लाइन है, it marks the front zone, ये बात भी समझने वाली है। फिर से हम लोग डायग्राम देखते हैं। अब ये जो अटैक लाइन आपने बनाई है, ये अटैक लाइन से ये जो नेट तक का इलाका, इलाका है, इसको जो है इस पर्टिकुलर टीम के लिए फ्रंट जोन बोला जाएगा। यही बात इसके अपोनेंट में जो दूसरी टीम खेल रही है उसके लिए हो जाएगी कि उनके अटैक लाइन से उनकी जो नेट तक का डिस्टेंस है इसको आप उनका फ्रंट जोन बोलेंगे। तो अटैक लाइन दो चीजों के लिए है कि आप अटैक कहां से कर सकते हैं, दूसरा आपका फ्रंट जोन जो है उसकी, आ, उसको जो डिफाइन करने के लिए जो या फिर उसका जो बाउंड्री है वो आपकी अटैक लाइन वगैरह से नापी जाती है, उसकी मदद से उसको जो है स्पेसिफाई किया जाता है। तो अटैक लाइन कौन सी है, आपका जो कोर्ट है उस कोर्ट में आपके हिस्से का जो कोर्ट है नेट के इस, इस तरफ का, उसकी सेंटर लाइन से 3 मीटर के डिस्टेंस पर जो लाइन बनाई जाती है उसको हम लोग अटैक लाइन बोलते हैं। और अटैक लाइन जो है वो क्या मार्क करती है, आपका फ्रंट जोन, कि कितना जो है इलाका आपके फ्रंट जोन में गिना जाएगा और कितना इलाका आपके बैक जोन में गिना जाएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब अपना जो आता है वो है सर्विस जोन, कि आप volleyball में अल्टीमेटली बॉल को मारोगे आपकी जो अपोनेंट टीम है उसकी तरफ, और वो नेट के ऊपर से जानी चाहिए। इसके लिए आप बॉल को आप मारोगे कहां से अपने कोर्ट में, या फिर अपने कौन से इलाके से आप बॉल को हिट करोगे कि बॉल जो है नेट के ऊपर से आपकी अपोनेंट टीम की तरफ जाए, उस रीजन को या उस क्षेत्र को बोला जाता है सर्विस जोन, यानी कि वो इलाका जहां से आप volleyball की सर्विस करते हो आप, ताकि आपकी volleyball जो है आपकी अपोनेंट टीम तक पहुंचे, इसको सर्विस जोन बोला जाता है। अब ये सर्विस जोन कहाँ है मैं आपको पहले बताता हूं, उसके बाद में फिर मैं लाइन पढ़ूंगा तब आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए ये आपका ये जो 9 मीटर की आपकी लाइन है, ठीक है, ये 9 मीटर की आपकी लाइन के पीछे ये 9 मीटर की आपकी एंड लाइन जो है ये 9 मीटर की आपकी एंड लाइन हो गई, यहाँ से आपने 20 सेंटीमीटर गिन लिए, लेट से आपके 20 सेंटीमीटर इस एंड लाइन से यहाँ बनते हैं और यहाँ से आपने 15 सेंटीमीटर की एक लाइन बना दी। इसी तरह से आपने यहाँ से 20 सेंटीमीटर गिन ली और यहाँ से 15 सेंटीमीटर की एक लाइन क्रिएट कर दी। अब ये जो एरिया बन के आपका तैयार हुआ है, ये पूरा का पूरा एरिया जो है ये कहलाता है आपका सर्विस एरिया। और इस एरिया से जो है फिर आप खड़े होकर सर्विस करते हैं, या फिर इस एरिया को आप लोग कई बार सर्विस जोन भी बोल देते हैं। वही बात जो है यहाँ पे लिखी हुई है, the service zone is 9 metre wide and is behind each end line. फिर से इस लाइन के साथ में हम लोग इस डायग्राम को फिर से देखते हैं। सर्विस एरिया कहां है, सर्विस एरिया कैसा है, 9 मीटर वाइड है। तो ये आपकी जो एंड लाइन है ये आपकी 9 मीटर वाइड है, तो इस 9 मीटर की लेंथ में कहीं पे खड़े होकर आप सर्विस कर सकते हो, एक चीज। और कहां पर है ये, एंड लाइन के पीछे की तरफ है दोनों टीमों के लिए। अगर आपकी टीम का जो आपका कोर्ट है इस तरफ है तो उसके लिए जो सर्विस एरिया है वो कहां पर हो जाएगा, ये जो 9 मीटर की आपकी लाइन है इसमें आप कहीं पे भी खड़े होकर कर सकते हो और आपको ये जो एंड लाइन है उसके पीछे ही खड़ा होना पड़ेगा। ये नहीं है कि आप इसके आगे यहां पे कहीं पे खड़े होकर सर्व कर दो, यहां कर दो, यहां कर दो, नहीं। आपको दो बातों का ध्यान रखना है। एक तो यह कि यहां से लेकर यहां तक में कहीं पे भी खड़े हो, इस लेंथ के, इस विड्थ के अलोंग आप कहीं पे भी खड़े हो सकते हो, मगर पोजीशन आपकी हमेशा एंड लाइन के पीछे की तरफ होनी चाहिए। आप इस एंड लाइन पे भी खड़े नहीं हो सकते, आपको इसके पीछे ही खड़ा होना पड़ेगा, पहली चीज। तो वही बात जो है यहां पर लिखी हुई है, the service zone is 9 metre wide and is behind each end line. End line के पीछे की तरफ में है, 9 मीटर, 9 मीटर आपका चौड़ा है और आपका एंड लाइन के पीछे की तरफ है। It is laterally limited by two short lines each 15 centimetre long drawn 20 centimetre behind the end line. मतलब ये कि अब आपने यहां पर अब देखिए एंड लाइन से आपने 20 सेंटीमीटर तक का डिस्टेंस मेजर कर लिया और 20 सेंटीमीटर का डिस्टेंस मेजर करने के बाद में आपने 15 सेंटीमीटर की एक लाइन यहां बनाई, 20 सेंटीमीटर का डिस्टेंस मेजर करने के बाद में 15 सेंटीमीटर की एक लाइन यहां पे बनाई। अब इसने जो है आपके एरिया को लिमिटेड कर दिया है कि एंड लाइन के पीछे यहां से लेके यहां तक में भैया तुम कहीं पे भी खड़े होकर सर्व कर सकते हो, यह आपको अलाउड है। वही बात जो है आपको यहां पर लिखी हुई है, the service zone is 9 metre wide, 9 metre आपकी विड्थ है। अब मैं आपको यहां पे बना के बताऊंगा तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगी ये चीज कि ये अपना volleyball, अपना volleyball का कोर्ट हो गया, ये आपकी एंड लाइन हो गई, आ, ये अपना volleyball का कोर्ट हो गया, ये अपनी एंड लाइन हो गई जो 9 मीटर की है। इस आ, तो आपका जो सर्विस जोन है वो कितना है, 9 मीटर वाइड है, यानी कि आप इस विड्थ के अलोंग कहीं पे खड़े होकर सर्व कर सकते हो। And is laterally limited by short lines each 15 centimetre long. 15-15 centimetre की जो शॉर्ट लाइंस है इसको आपने लिमिट किया है, drawn 20 centimetre behind the end line. अब ये एंड लाइन से आपने 20 सेंटीमीटर मेजर कर लिए, यहां पर आ गया, यहां पे मेजर कर लिए 20 सेंटीमीटर, यहां पर आ गया, यहां से 15 सेंटीमीटर की एक लाइन बना दी, यहां से 15 सेंटीमीटर की एक लाइन बना दी। अब ये जो है आपका सर्विस एरिया हो गया 9 मीटर की विड्थ का, यहां से यहां तक के बीच में से आप कहीं पर भी आप सर्व कर सकते हो। अब ये जो सारी की सारी लाइंस वगैरह जो है ड्रॉ की जाती हैं, ये जो सारी लाइंस वगैरह हैं जो आपको सारी चीजें बताती हैं कि कहां पे क्या है, कहां पे क्या शुरू हो रहा है, कहां पे एंड लाइन आपकी खत्म हो रही है वगैरह वगैरह, ये सारी की सारी लाइन जो है कोर्ट के ऊपर व्हाइट कलर से ड्रॉ की जाती है। और याद रखिएगा 5 सेंटीमीटर की विड्थ होती है, 5 सेंटीमीटर से कम भी नहीं होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। अब ऑब्वियस सी बात है, अब एग्जैक्टली एक्यूरेट 5 सेंटीमीटर बनाना थोड़ा सा मुश्किल काम है, थोड़ा बहुत 19-20 का फर्क चलता है, बट मोर और लेस 5 सेंटीमीटर जो है स्टैंडर्ड माना गया। चले आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में आपका फुल कोर्ट डायगोनल और हाफ कोर्ट डायगोनल, ये इसलिए निकाला जाता है फुल फुल कोर्ट डायगोनल और आपका जो हाफ कोर्ट डायगोनल है, इससे ये इंश्योर होता है कि आपने जो डायमेंशंस वगैरह डिसाइड किए थे वो सही आपके सही तरीके से जो है कोर्ट के ऊपर ड्रॉ किए गए हैं कि नहीं किए गए, या फिर कोर्ट उन डायमेंशंस के अकॉर्डिंग है कि नहीं है, पहली चीज। दूसरी बात यह है कि आपका जो लाइंस वगैरह है वो पांच सेंटीमीटर से ज्यादा तो नहीं चली गई, पांच सेंटीमीटर से ज्यादा आपकी लाइंस वगैरह हो गई इस तरीके की चीजों से बचाने के लिए भी, या फिर पांच सेंटीमीटर से कम ना हो गई हो, इससे बचाने के लिए भी जो है ये किया जाता है। लेट अब ये फुल कोर्ट डायगोनल और हाफ कोर्ट डायगोनल आप मेजर कहां से करते हो? आप कोई भी एक एंड सीधा पकड़ लो, ये आपका लेट से नेट लगा हुआ है, यहां से अगर आपने ये मेजर किया तो ये आपकी हाफ कोर्ट डायगोनल कहलाती है। इसकी लेंथ जो है 12.728 मीटर के आसपास आना चाहिए। इसी तरह से आप अगर यहां से मेजर करना शुरू करें और यहां तक का लेंथ अगर आप मेजर कर लें तो ये जो डायगोनल है आपकी ये आनी चाहिए आपका 20.125 मीटर। तो अगर आपने एक पॉइंट यहां से पकड़ लिया और 20.125 मीटर तक का डिस्टेंस ये मेजर कर डाला आपने यहां से यहां तक, और या फिर यूं बोलूं कि अगर ये 20.125 मीटर आ रहा है और यहां से मेजर किया और ये डिस्टेंस जो है आपका यहां से ये डिस्टेंस जो है आपका अगर ये आ रहा है 12.728 मीटर, यानी कि आपका हाफ कोर्ट डायगोनल भी फिट बैठ रहा है और आपका फुल कोर्ट डायगोनल भी फिट बैठ रहा है, तो उस कंडीशन में हम लोग बोलेंगे कि आपके कोर्ट के सारे के सारे डायमेंशंस ठीक है। अब एक बार फिर से हम लोग इसको देख लेते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। volleyball का कोर्ट कैसा होता है? रेक्टेंगुलर शेप का होता है, याद रखना है। दूसरी चीज ये, इसकी लेंथ कितनी होती है? इसकी लेंथ होती है 18 मीटर और इसकी विड्थ या फिर इसकी ब्रेड्थ कितनी होती है? इसकी विड्थ या फिर इसकी ब्रेड्थ होती है 9 मीटर। ठीक है जी। बीच में एक नेट लगा होता है जो कोर्ट को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करता है। अब एक तरफ के हिस्से में एक आपकी सेंटर लाइन होती है और सेंटर लाइन से आपका तीन मीटर के डिस्टेंस पर अटैक लाइन बनाई जाती है। अटैक लाइन से नेट के आगे तक, नेट तक का जो एरिया होता है हर एक कोर्ट में आपका फॉरवर्ड एरिया कहलाता है। सर्विंग एरिया कहां पर होता है? एंड लाइन से पीछे की तरफ। इसकी विड्थ कितनी होती है, इसकी लेंथ कितनी होती है? नौ मीटर। और एरिया कितना है? एंड लाइन से 20 सेंटीमीटर मेजर कर लो, एंड लाइन से 20 सेंटीमीटर मेजर कर लो और 20 सेंटीमीटर से 15-15 सेंटी के डिस्टेंस पर 15-15 सेंटीमीटर की लाइन खींचो। अब ये एरिया जो है आपका सर्विंग एरिया हो जाएगा। यहां पे कहीं पे खड़े होकर फिर आप सर्व कर सकते हो, यहां से जो है आप बॉल को सर्व करते हो। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग इक्विपमेंट वगैरह की बातचीत करेंगे, कौन कौन से इक्विपमेंट की हमको जरूरत इसमें पड़ती है। चलें देखते हैं सर। अब हम लोग बात करते हैं इक्विपमेंट के बारे में कि आपको अगर volleyball खेलना है तो किस किस तरीके के इक्विपमेंट की आपको ज़रूरत पड़ेगी, किन इक्विपमेंट्स वगैरह की मदद से आप volleyball को अच्छे से खेल सकते हैं। तो पहली चीज़ जिसकी ज़रूरत आपको पड़ती है volleyball में वो तो आपकी बॉल है। बॉल के बिना तो मैच हो ही नहीं सकता। अब यहाँ पर ये जो बॉल है इसको पहली चीज़ तो ये कि स्फेरिकल होना ज़रूरी है। दूसरी बात यह कि या तो आप इसको फ्लेक्सिबल लेदर का भी बना सकते हैं या फिर आप इसको सिंथेटिक लेदर का भी बना सकते हैं, मगर चाहे आप इसको फ्लेक्सिबल लेदर का बनाएं चाहे आप इसको सिंथेटिक लेदर का बनाएं, डजेंट मैटर, मगर उसके अंदर एक ब्लैडर होना जरूरी है। अब ब्लैडर क्या होता है हम सब लोग जानते हैं, फुटबॉल हो गई या volleyball हो गई या इस तरीके की जो आपकी, अगर आपकी बास्केटबॉल भी हो गई, जब अगर हम लोग इनके ऊपर की सरफेस वगैरह को हटाएं तो अंदर रबर का हमको जो एक एक, एक और बॉल जैसी बॉल जो आपको देखने को मिलती है जिसमें अगर आप हवा वगैरह भरें तो एकदम फूल के बॉल जैसी हो जाती है, उसको ब्लैडर बोला जाता है।
तो यहाँ पर ये स्पेसिफिकेशन है कि आप चाहो तो आउटर सरफेस जो है वो स्फेरिक, आपको आउटर सरफेस जो है पहली बात तो ये कि बॉल की स्फेरिकल रखनी है, पहली चीज। दूसरा ये कि इसको आप फ्लेक्सिबल लेदर से बना सकते हैं। फ्लेक्सिबल लेदर मतलब जिसको खींचेंगे तो हाँ तो खिंच जाए और अगर अपन छोड़ दें तो उसके बाद में फिर से अपना नॉर्मल शेप वापस पकड़ ले। फ्लेक्सिबल लेदर आप नेचुरल इस्तेमाल कर लें या फिर सिंथेटिक लेदर आप इस तरीके का बना लें जिसको खींचने पर वो फ्लेक्सिबली खिंच जाए और छोड़ने पर जो है वापस श्रिंक हो जाए। मगर दोनों कंडीशंस में चाहे आप फ्लेक्सिबल लेदर इस्तेमाल करें चाहे सिंथेटिक लेदर इस्तेमाल कर लें, मैन आपका नेचुरल इस्तेमाल कर लें, मैन मेड इस्तेमाल कर लें, डजेंट मैटर, मगर दोनों कंडीशन में रबर का बना हुआ एक ब्लैडर जो है अंदर की तरफ में होना चाहिए। अब ये जो बॉल है इसकी ये स्पेसिफिकेशंस तो हमने देख ली। अब आती है बात इसके कलर की। पहली चीज तो ये कि या तो आप एक यूनिफॉर्म लाइट कलर की बॉल इस्तेमाल कर लें या फिर आप कॉम्बिनेशंस ऑफ कलर की बॉल जो है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जैसे यहां पर आपको जो बॉल देखने के लिए मिल रही है ये कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स वगैरह से मिलकर बनी है। इसमें आपको ब्लू कलर भी देखने को मिल रहा है, इसमें आपको येलो कलर भी देखने को मिल रहा है, इसमें आपको व्हाइट कलर भी देखने को मिल रहा है। तो तीन कलर का कॉम्बिनेशन आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है। इस तरीके की बॉल्स भी आप बना सकते हैं या फिर आप इस तरीके की बॉल्स भी बना सकते हैं जिसमें आपको एक ही कलर जो है देखने के लिए मिल रहा है, वो पूरी की पूरी बॉल जो है व्हाइट कलर की आपकी बनी हुई है। आप इस तरीके की बॉल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डजेंट मैटर, दोनों में से किसी भी तरीके की बॉल आप इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर शर्त यह है कि कलर्स आपके लाइट होने चाहिए, बहुत ज्यादा चटक या फिर बहुत ज्यादा गाढ़े रंग नहीं होने चाहिए जो पता चला रिफ्लेक्ट कर रहे हो, अगर इंडोर स्टेडियम में मैच हो रहा है वो आंखों पर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं तो देखने में दिक्कत हो, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। आप लाइट कलर का इस्तेमाल कर लें, चाहे कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स यूज कर लें या फिर आप एक सिंगल कलर की बना लें, मगर लाइट कलर की आपको बॉल रखनी है, इस बात का ध्यान रखना। सरकमफ्रेंस जो है इसकी 65 टू 67 सेंटीमीटर के करीब होती है और वेट जो है 260 से लेकर 280 ग्राम होता है। अब देखने वाली बात यह है कि यहां पर बॉल की सरकमफ्रेंस और वेट जेंडर स्पेसिफिक नहीं है कि अगर आप मेल्स के लिए हैं, मेल अगर खेल रहे हैं तो उनके लिए जो है फिर आपका सरकमफ्रेंस अलग हो जाएगी और फीमेल खेल रही हैं तो उनके लिए जो है बॉल की सरकमफ्रेंस और वेट वगैरह अलग हो जाएगा। यहाँ पर दोनों जेंडर्स के लिए एक ही gender specific gender neutral ball का इस्तेमाल हो रहा है। सरकमफ्रेंस उसकी 65 टू 67 सेंटीमीटर के आसपास है और वेट जो है उसका 260 से 280 ग्राम के आसपास है। अब इसके अंदर आपको हवा इतनी भरनी है या फिर इतने लिमिट तक भरनी है कि आपका जो इनसाइड प्रेशर है वो 0.30 से लेके 0.325 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर के बीच में जो है मेंटेन रहे। इतने से लेके इतने के बीच में कोई भी प्रेशर चल जाएगा, ना इससे कम होना चाहिए ना इससे ज्यादा होना चाहिए। अगर ये है तो फिर इंटरनेशनली सेटअप जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं उसके अनुसार आपकी बॉल नहीं है, इससे कम भी नहीं चलेगा, इससे ज्यादा भी नहीं चलेगा। आपका जो भी जो है प्रेशर वगैरह है 0.30 से लेके 0.325 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर के बीच में होना चाहिए। ये तो खैर अब आपकी बॉल की बात हो गई। अब नेट की बात करते हैं, जो आपका नेट लगाया जाता है जिसके साथ में फिर जो है आपको अल्टीमेटली गेम वगैरह खेलना है, जिसके रिस्पेक्ट में फिर आपके दो हिस्से डिसाइड होते हैं कोर्ट के और जिसके रिस्पेक्ट में फिर सारी चीज़ें की जाती हैं। जो आपकी नेट की हाइट है, अगर आप मेन का मैच करा रहे हैं, अगर आप मेल का मैच करा रहे हैं तो मीटर रखनी है और अगर फीमेल का करवा रहे हैं तो 2.24 मीटर रखनी है, ठीक है। Measure from the centre of the playing court, यानी कि कोर्ट के सेंटर से आपने जो सेंटर लाइन बनाई है उससे आप ऊपर की तरफ में जब मेजर करते हैं तो इतनी हाइट पे 2.43 मीटर की हाइट पे आप पुरुषों के लिए नेट लगा दीजिए या फिर 2.24 मीटर पर आप महिलाओं के लिए नेट के लिए नेट लगा दीजिए। ये नेट भी जो लगाया जाता है एक मीटर इसकी विड्थ होती है, 9.50 टू 10 मीटर जो है ये लेंथ होती है इसकी, इसको अपने को ध्यान रखना है। इसकी विड्थ कितनी है, एक मीटर है, एक मीटर इसकी विड्थ रखी गई है और 9.50 से लेके 10 मीटर तक के बीच में जो है इसकी लेंथ वगैरह हो सकती है, इसको याद रखना है। और इसको स्क्वायर ब्लैक मैश का बनाया जाता है, मतलब ये कि ये जो नेट वगैरह बनाया जाएगा इसमें आपको स्क्वायर देखने के लिए मिलेंगे और ब्लैक कलर के स्क्वायर्स वगैरह से मैश वगैरह बनाकर तैयार किया जाता है। चलें आगे बढ़ते हैं। Preferably adjustable posts that are 2.55 meter high and are placed 1 uh, meter outside the sidelines. अब ये जो नेट है जिस जिन पोस्ट वगैरह पे इसको टांगा जाएगा इनकी हाइट कितनी है, लगभग 2.55 मीटर इनकी हाइट रखी जाती है और जो साइड लाइंस आपने बनाई है उससे एक मीटर और के डिस्टेंस पे इनको रखा जाता है। मतलब ये कि अगर ये आपका कोर्ट है, ये कोर्ट की साइड लाइंस हैं, तो साइड लाइन से एक मीटर के डिस्टेंस पर यहां पे और एक मीटर के डिस्टेंस पर यहां पर आपने दो आपके एडजस्टेबल पोस्ट पोस्ट वगैरह खड़े किए हैं और उसके ऊपर फिर जो है इस नेट को टांगा जाता है, इस नेट को लगाया जाता है। The height of net is 2.43 metre for man and 2.24 metre for women, ये हम लोगों ने देख ही लिया। Centre of the playing court वगैरह से इसको मेजर किया जाता है एंड विड्थ वगैरह भी इसकी देख ली है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब एंटीना या फिर साइड बैंड्स वगैरह जिसकी मदद से अल्टीमेटली इसको सस्पेंड किया जाता है, जिसकी मदद से इसको लगाया जाता है, थोड़ा सा उसके बारे में बातचीत करते हैं। An antenna is a flexible 1.80 meter long and 10 mm in diameter, made of fiber glass or similar material. अब ऐसे अगर मैं एंटीना को आपको डिस्क्राइब करूंगा तो एकदम से जो है समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए पहले हम लोग इसकी फोटोग्राफ देखते हैं कि एंटीना दिखता कैसा है, इसके ऊपर जिस पर नेट लगाई जा रही है, और उसके बाद में फिर इसके डायमेंशंस वगैरह को देखेंगे तो ज्यादा बेटर समझ में आएगा। ये आपकी सेंटर लाइन हो गई, यहाँ पे अब आपके पोल्स वगैरह लगाए हुए हैं और उसके ऊपर ये एंटीना वगैरह जो है टांगा जाता है एंड ये एंटीना वगैरह लगा हुआ है और ये आपकी नेट वगैरह लगी हुई है। अब हम लोगों को इसके डायमेंशंस वगैरह थोड़े से देखने हैं कि किस तरीके के होते हैं। अब ये एंटीना अगर आप ऐसे रख दो तो कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। ऐसे ये पतली पतली छड़ होती हैं, ऐसी पतली पतली ये आपके इस तरीके के आपके ये स्टिक्स वगैरह जैसे आपको देखने को मिलते हैं। जनरली इसके ऊपर रेड और व्हाइट कलर जो है इस तरीके से लगाया जाता है, पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन बनकर एक एंटीना की तरह जो है वहां पर खड़ा हो जाता है, जिसकी मैंने भी आपको फोटोग्राफ दिखाई। फिर से एक बार देख लेते हैं। अब इसके जो डायमेंशंस वगैरह हैं उन्हीं को हमको डिस्कस करना है, इसके जो डायमेंशंस वगैरह हैं उसी को हम लोग देखेंगे। तो एक एंटीना जो है वो फ्लेक्सिबल होता है, 1.80 मीटर लॉन्ग होता है और लगभग 10 mm जो है इसका डायमीटर होता है। ठीक है जी, 1.80 मीटर लॉन्ग है और लगभग 10 mm जो है इसका डायमीटर वगैरह रखा जाता है। ठीक, Made of fibre glass और सिमिलर मटेरियल। अब या तो उसको फाइबर ग्लास का बना लें या सिमिलर मटेरियल इसी तरीके को का, का, तरीके का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। The top 80 centimeter of each antenna extends above the net and is marked with 10 centimeter stripes of red and white color. अब ये जो आपका एंटीना आपने लगाए, इसको जो ऊपर के 80 सेंटीमीटर वगैरह हैं, इसके जो एंटीना वगैरह आपने लगाया है, इसका जो 80 सेंटीमीटर है एक्सटेंड्स अबव द नेट, ये नेट के ऊपर की तरफ एक्सटेंड करता है और इसके ऊपर 10-10 सेंटीमीटर के, आ, के स्ट्रिप्स आप बनाते हो रेड एंड व्हाइट कलर के, जिससे कि डिफरेंशिएट किया जा सके। Two white bands 5 centimeter wide are fastened vertically to the net and placed directly above each side lines. तो एक तो आपने क्या किया है, ये एंटीना आपने लगा दिया, इसके साथ में आपने इस तरीके का पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन वगैरह बनाकर तैयार कर दिया और इसके ऊपर फिर अल्टीमेटली आपने ये नेट वगैरह टांगा है और इस, और इसकी मदद से फिर जो है अल्टीमेटली आपके कोर्ट के दूसरे स्पेसिफिकेशंस वगैरह, दूसरे डायमेंशंस वगैरह को भी आप मेजर करते हैं। चलें अब हम लोग ये देखेंगे कि volleyball अल्टीमेटली खेला कैसे जाता है, इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या होता है। तो पहली चीज तो ये कि volleyball की जो दोनों आपकी टीम्स हैं, जो किसी भी एक मैच एक मैच में अगर कंपीट करती हैं, एक मैच में अगर वो आपस में एक दूसरे के खिलाफ खेल रही हैं, तो हर एक टीम में आपके बारह-बारह खिलाड़ी होते हैं और इनमें एक पर्टिकुलर खिलाड़ी होता है, आगे हम लोग बात करेंगे, उसको बोला जाता है लाइबेरो। आ, अगर वो आपके जो दोनों टीम्स हैं उसमें जो स्पेसिफिक आपका एक खिलाड़ी है जिसको लाइबेरो बोला जाता है, तो वो खिलाड़ी जो लाइबेरो नहीं है उनमें से कोई एक जो है वो आपका टीम कैप्टन होता है। समझिएगा इस बात को, बारह खिलाड़ी एक टीम में होते हैं, इसमें कुछ खिलाड़ी आगे बताऊंगा कितने होते हैं, उनको बोला जाता है लाइबेरो। लेट्स से कि अगर आप आपने ये मान लिया कि आपकी टीम में दो लाइबेरो हैं, लाइबेरो हैं, तो इसके बाद आपकी टीम में दस खिलाड़ी और बचे। अब इन दो लाइबेरोज को छोड़ के इन दस में से कोई भी एक जो है वो आपकी टीम का कैप्टन हो सकता है। ये अपने को ध्यान रखना है कि volleyball की टीम में लाइबेरो करके खिलाड़ी होता है, कौन होता है क्या होता है अभी आगे डिस्कस करेंगे। टीम का जो कैप्टन होता है volleyball की टीम में वो कभी भी लाइबेरो नहीं होता, या फिर आपकी टीम volleyball की टीम में जो कैप्टन है वो लाइबेरो के अलावा कोई और प्लेयर हो सकता है। ये बात अपने को ध्यान रखनी है। हर एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, कुल मिला के आपके बारह प्लेयर्स होते हैं और इनमें लाइबेरो करके खिलाड़ी होते हैं, क्या होते हैं बात की बात है, देखेंगे उसे, मगर लाइबेरो के अलावा जो बाकी खिलाड़ी वगैरह हैं उनमें से कोई जो है एक आपका टीम कैप्टन होता है, या फिर volleyball की टीम में एक प्लेयर जिसको लाइबेरो बोला जाता है वो कभी आपका टीम का कैप्टन नहीं होता, उसके अलावा कोई और प्लेयर जो है वो टीम का कैप्टन होता है। Before the match the referee carries out a toss in the presence of two team captains to decide upon the first service and the sides of the court in the first set. यानी कि अब आपका जब मैच शुरू होने वाला और उसका पहला सेट खेला जाएगा, उसके पहले दोनों टीमों के कैप्टन्स की प्रेजेंस में टॉस होता है और इस टॉस के बेसिस पे दो चीजें डिसाइड होती हैं। पहला तो ये कि कौन सर्व करने वाला है, पहली सर्विस जो है कौन सा साइड करने वाला है। दूसरा ये कि दोनों टीमें जो हैं वो आपकी नेट के किस साइड खड़ी होने वाली हैं। ये दोनों बातें जो है आपके टॉस के में डिसाइड होती हैं। तो पहला सेट जो है उसमें सर्व कौन करने वाला है और पहले सेट में आपकी जब सर्विस वगैरह शुरू होगी तो कोर्ट के किस साइड पे कौन सी टीम खड़ी होने वाली है, ठीक है जी। इफ इट, और अगर आपका डिसाइडिंग सेट खेला जाने वाला है, कुल मिला के पांच सेट होते हैं volleyball में, लेट्स से अगर दो दो का आपका मैच जो है टाई हो गया, आप पांचवा जो दो दो सेट दोनों टीमों ने जीत लिया, पांचवा जो सेट है वो डिसाइड करेगा कि अल्टीमेटली जो मैच है कौन जीतने वाला है। तो ये आपका डिसाइडिंग सेट हो गया। तो अगर आपका डिसाइडिंग सेट खेला जाने वाला है तो ऐसी कंडीशन में एक नया टॉस होता है और उसमें फिर जो है अल्टीमेटली डिसाइड होता है उस टॉस के बेसिस पे कि उसमें कौन सर्व करने वाला है। ध्यान रखिएगा, पाँच सेट होते हैं आपके volleyball के एक मैच में। तो आपका जो पहला सेट खेला जाता है उस पहले सेट के पहले एक तो टॉस करवाया जाता है दोनों टीमों के कैप्टन में, और उसके बेसिस पर फिर डिसाइड होता है कि कौन सी टीम जो है वो सर्व करने वाली है, कौन सी टीम रिसीव करने वाली है, एंड आपका कौन सी टीम किस तरफ खड़ी होने वाली है। और आपकी volleyball की टीम में जो कैप्टन होता है वो लाइबेरो नहीं हो सकता। लाइबेरो एक पर्टिकुलर पोजीशन पे खेलने वाले खिलाड़ी को बोला जाता है, जिसके बारे में हम लोग आगे बातचीत करेंगे। एंड अगर आपका जो डिसाइडिंग सेट खेला जाने वाला है, पाँच सेट होते हैं कुल मिला के, लेट से दोनों टीमें दो दो सेट जीत जीत गई, तो जो पांचवा सेट जीतेगा अल्टीमेटली वो आपका मैच जीत जाएगा। तो डिसाइडिंग सेट जो खेला जाता है उसके पहले आपका फ्रेश आपका आ, इस तरह एक आपका नया फ्रेश टॉस होता है और उसके बेसिस पर डिसाइड होता है कि फिर आपके डिसाइडिंग जो सेट है उसमें सर्विस वगैरह कौन करेगा और कौन सी टीम कहां खड़ी होती है। Before the start of each set, the coach has to present the starting lineup of six players of the team on the lineup sheet. ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको समझना है। आपका मैच शुरू होने के पहले आपका जो अंपायर, आपका जो कोच है, वो आपका जो भी आपके अंपायर्स वगैरह होते हैं, जो भी आपके रेफरीज वगैरह होते हैं वहां पर, उनको अपने छह प्लेयर्स का स्टार्ट, आपका जो छह प्लेयर्स हैं उनका स्टार्टिंग लाइनअप जो है वो प्रेजेंट करता है एक लाइनअप शीट के ऊपर। मैं आपको ये पहले दिखा देता हूं, तब ये बात ज्यादा अच्छे से समझ में आएगी। ये जो चीज है इसको बोला जाता है आपका, या आपकी अलग अलग जो पोजीशंस वगैरह हैं, ये पैटर्न वगैरह जो है कोच वगैरह आपका रखता है कि आपका पहला खिलाड़ी कहां खड़ा होगा, दूसरा कहां खड़ा होगा, तीसरा कहां होगा खड़ा होगा। इस तरीके से आपका पूरा का पूरा एक लाइनअप जो है प्रेजेंट किया जाता है, आपका पूरा लाइनअप बताया जाता है। Before the start of each set the coach has to present the starting lineup of the six players of team on a lineup sheet, कि आपके कौन सा प्लेयर कहां पे खड़ा होने वाला है कोर्ट पर, ये आप बताते हो। The team starting lineup indicates the rotational order of the player on the court. अब ये जो स्टार्टिंग लाइनअप है इसी के बेसिस पर आपका रोटेशनल ऑर्डर डिसाइड होता है। ये रोटेशनल ऑर्डर क्या होता है अब आगे डिस्कस करेंगे, बस कुल मिला के इतना भी याद रखिए, ये जो स्टार्टिंग लाइनअप आप देते हैं इसके बेसिस पर डिसाइड होता है रोटेशनल ऑर्डर। रोटेशनल ऑर्डर क्या चीज है वो आगे आएगी, मगर अभी फिलहाल इतना याद रखना है कि मैच शुरू होने के पहले आपको बताना पड़ता है कि आपके कौन सा प्लेयर कहां पे खड़ा होने वाला है और उसके बेसिस पे फिर आपका रोटेशनल ऑर्डर या फिर रोटेशनल डायरेक्शन डिसाइड होता है। ठीक है जी, ये काम कौन करता है? आपका कोच करता है। छह आपके प्लेयर्स कहां पे खड़े होंगे वो बताता है। एक बात और कि ये बारह के बारह खिलाड़ी एक वक्त में मैच खेलने के लिए नहीं उतरते, इनमें से छह खिलाड़ी जो है वो एक वक्त में मैच खेलने के लिए उतरते हैं। दैट और ये जो स्टार्टिंग लाइनअप आपने दिया है इसी के बेसिस पर रोटेशनल ऑर्डर वगैरह डिसाइड किया जाता है। चलें आप इसको आ, देखते हैं इसमें आगे क्या होता है। At the moment the ball is hit by the server, each team must be positioned within its own court in the rotational order except the server.
अब जैसे यहाँ पर आपने एक रोटेशनल ऑर्डर बताया हुआ है कि आपका दूसरा प्लेयर जो है पहले की जगह आ जाएगा, पहला छठे की जगह आ जाएगा, छठवां पांचवें की जगह आ जाएगा, इस, इस तरीके से ये एक रोटेशनल ऑर्डर आपने पेन पेपर पे बनाकर पहले से प्रेजेंट किया होता है। रोटेशनल ऑर्डर कब लागू होता है वो अब बात की बात है। जिस मोमेंट पे अब आपका सर्वर जो है वो बॉल को हिट कर रहा है मैच शुरू करने के लिए, उस वक्त आपके उस सर्वर के अलावा रोटेशनल ऑर्डर के अकॉर्डिंग आपके बाकी सारे प्लेयर्स को वो रोटेशनल ऑर्डर जो आपने पेपर पर बनाकर दिया है उसके अनुसार आपको अपनी अपनी पोजीशन पर खड़े होना है। The three players along the net are front front row players and occupy position as four three two. ठीक है जी। या अब ये जो तीन प्लेयर्स हैं जो नेट के जो नेट के एकदम इमीडिएट में खड़े हुए हैं, ये आपके फ्रंट रो प्लेयर्स कहलाते हैं। ये आपकी नेट है, नेट से जो जस्ट आपके लगे हुए तीन प्लेयर खड़े हुए हैं, जैसे यहाँ पे फोर थ्री एंड टू खड़े हुए हैं, इनको फ्रंट रो प्लेयर्स बोला जाता है। अब ये जो फोर्थ वाला प्लेयर है ये फ्रंट लेफ्ट में खड़ा हुआ है, जो थर्ड वाला प्लेयर है वो आपका फ्रंट सेंटर में खड़ा हुआ है, और जो सेकंड वाला प्लेयर है वो फ्रंट राइट में खड़ा हुआ है। ठीक, इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। ये आपके जो तीन प्लेयर्स हैं जो नेट से लग के खड़े हुए, इनको क्या बोला जा रहा है? इनको बोला जा रहा है फ्रंट रो प्लेयर्स। फोर्थ वाला जो है इसको क्या बोला है आपने? फोर्थ वाले को आपने नाम दिया है फ्रंट लेफ्ट, थर्ड वाले को आपने बोला है front centre, front left, front centre और फ्रंट राइट आपने बोला है सेकंड वाले को। याद रखिएगा इस बात को, ठीक। इसी तरीके से आपके जो पीछे की तरफ जो इनके प्लेयर खड़े हुए हैं उनको क्या बोला गया है? इनको बोला गया है बैक रो प्लेयर्स। और इन्होंने क्या पोजीशंस ऑक्यूपाई कर रखी है? फिफ्थ वाले ने आपकी बैक लेफ्ट कर रखी है, सिक्स वाले ने बैक सेंटर कर रखी है और वन वाले ने बैक राइट कर रखी है। यहीं पे बना के आपको मैं इसको दिखा देता हूं। ये आपकी नेट हो गई। इस नेट से इमीडिएट में जो आपके प्लेयर्स खड़े हुए हैं वो आपके फ्रंट रो प्लेयर्स कहलाते हैं, और पीछे की तरफ में जो आपके प्लेयर्स खड़े हुए हैं वो आपके बैक रो प्लेयर्स कहलाते हैं। फोर्थ वाला जो प्लेयर है वो यहां पे खड़ा हुआ है, थर्ड वाला यहां पे खड़ा हुआ है और टू वाला यहां पे खड़ा हुआ है। फोर्थ वाले को आपने बोल दिया फ्रंट लेफ्ट, थर्ड वाले को आपने बोल दिया फ्रंट सेंटर और सेकंड वाले को आपने बोल दिया फ्रंट राइट। इसी तरह से आपके बैक रो प्लेयर जो हैं उसमें आपका जो फिफ्थ वाला लेफ्ट से अगर यहां पे खड़ा हुआ तो पांचवें वाले को आप बोलोगे बैक लेफ्ट, छठवें वाले को आप बोलोगे बैक सेंटर और एक ये जो पहली पोजीशन पे खड़ा हुआ है इसको बोलोगे बैक राइट। ठीक है, ये याद रखना है आपको। अब ये पोजीशन कुछ भी हो सकती है, चौथा यहां पे भी खड़ा हो सकता है, तीसरा यहां पे भी खड़ा हो सकता है, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, बुक में जो आपको पैटर्न दिया हुआ है उसी के अनुसार। अब आप चाहो तो यह पैटर्न बदल सकते हो, दो यहां पर आ सकता है, पांच यहां, पांच यहां से यहां जा सकता है, एक यहां पे आ सकता है, डजंट मैटर, आप उसकी पोजीशन वगैरह चेंज कर सकते हो, मगर आपको समझ में आए इसलिए सीक्वेंशियल ऑर्डर में नंबर्स को लिया गया है। एक बार फिर से देख लीजिए, ये वो सीक्वेंस है जिसमें आपने बताया है अपने प्लेयर्स वगैरह को कि हम लोग भैया हमारे प्लेयर्स को इस पोजीशन में खड़ा करने वाले हैं। ठीक, ये आपकी नेट हो गई। अब यहां पर ये जो चार तीन दो खड़े हुए हैं ये आपके front row ro, front front row players कहलाते हैं, और नीचे की तरफ में आपके जो प्लेयर वगैरह खड़े हुए हैं पांच छह और एक, ये कहलाते हैं आपके बैक रो प्लेयर्स। ठीक, अब ये जो आपने यहाँ पे प्लेयर्स वगैरह की पोजीशन बताई थी, साथ ही साथ अब इसमें रोटेशनल ऑर्डर भी बताते हो कि दो जो है वो एक ही जगह रोटेट कर कर आ जाएगा, एक जो है वो छह की जगह चला जाएगा, छह पांच की जगह चला जाएगा, पांच चार की जगह, ये इसकी जगह और ये इसकी जगह। ये रोटेशनल ऑर्डर कब फॉलो किया जाता है, अब हम लोग उसके बारे में बातचीत करेंगे। ये जो डायग्राम में आपको रोटेशनल ऑर्डर देखने को मिल रहा है और जो हम लोगों ने पहली लाइन में पढ़ा था, ये जो रोटेशनल ऑर्डर आपको ये एरोज वगैरह की मदद से देखने को मिल रहा है, और जो हम लोगों ने पहली लाइन में पढ़ा था कि before the start of each set the coach has to present the starting lineup of six players. हर एक सेट के शुरू होने के पहले आपका जो कोच है वो स्टार्टिंग लाइनअप अपने छह प्लेयर्स की एक शीट के ऊपर बनाकर देता है और इसी के बेसिस पर जो है डिसाइड होता है कि रोटेशनल ऑर्डर कैसा रहेगा। तो वो रोटेशनल ऑर्डर क्या चीज है वो हम लोग देखने वाले हैं। Rotational order is determined by team starting lineup and control with the service order and players position throughout the set. या अब ये रोटेशनल ऑर्डर जो है तब रोल में आता है आपका सर्विस ऑर्डर और प्लेयर्स की पोजीशन के अनुसार सेट में आपका रोल में आता है। कैसे रोल में आता है देखना शुरू करते हैं। When the receiving team gains the right to serve, जब आपकी टीम जो रिसीव कर रही थी, जिसको अभी तक बॉल जो है सिर्फ दी जा रही थी, जो या, यानी कि अगर लेट से आप और मैं मैच खेल रहे हैं और मैंने आपको बॉल जो है मारकर आप तक सर्व करी तो आप रिसीविंग टीम हो जाएंगे और मैं आपका जो है सर्विंग टीम हो जाऊंगा। तो ये जो रिसीविंग टीम है जब इनको सर्व करने का राइट मिलेगा, यानी कि अब जो है अब आप सर्व करने का राइट हासिल कर चुके हो, अब आपकी टीम का प्लेयर बॉल मारेगा और मैं अब जो है रिसीव करूंगा। अभी तक मैं सर्वर था, अब मैं जो है रिसीवर हो गया हूं। आप अभी तक जो है रिसीवर थे, अब आप जो है सर्वर बन गए। तो जब आपकी रिसीविंग टीम जो है उसको सर्व करने का राइट मिलता है, यानी कि अब जब उसका प्लेयर जो है अल्टीमेटली बॉल मारकर मेरी टीम की तरफ, आपकी टीम का प्लेयर अगर मेरी टीम की तरफ सर्व कर रहा है, तो ऐसी पोजीशन में होता ही है जब रिसीविंग टीम आपकी सर्व करने का राइट गेन कर लेती है तो उसके जो प्लेयर्स वगैरह होते हैं वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अपनी पोजीशन चेंज करते हैं। देखते हैं, सपोज कर लेते हैं कि ये वाली टीम अभी तक सिर्फ रिसीव कर रही थी, इसके उस तरफ वाली टीम जो खड़ी हुई है नेट के उस तरफ वो बॉल को मारकर इनकी तरफ बॉल को पहुंचा रही थी और ये लोग अभी तक रिसीव कर रहे थे। अब इनको जो है सर्व करने का राइट मिल गया, अब ये लोग मारेंगे और बॉल को उस तरफ पहुंचाएंगे। ऐसी पोजीशन में अब इनके जो प्लेयर्स हैं क्लॉकवाइज अपनी पोजीशन वगैरह चेंज करते हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये लोग अपनी पोजीशन चेंज करेंगे। मतलब ये कि जिस तरह से घड़ी आपकी मूव करती है, ये लेट से आपका बारह का कांटा है, एक दो तीन, तो क्लॉक इस तरह से मूव करेगी, इस क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये लोग भी अपनी पोजीशन चेंज करेंगे जब इनको सर्व करने का, एक रिसीविंग टीम को जब सर्व करने का राइट मिल जाएगा। दूसरा वाला प्लेयर पहले वाले की जगह पे आ जाएगा, पहला वाला प्लेयर छठवें की जगह पे आएगा, छठवां पांचवें की जगह पे आ जाएगा, पांचवा चौथे की जगह पे आएगा, चौथा तीसरे की जगह पे आएगा, तीसरा दूसरे की जगह पे आएगा। इस तरीके से आपके जो प्लेयर्स वगैरह हैं अपनी पोजीशन चेंज करते हैं और इसी को जो है रोटेशनल ऑर्डर बोला गया है। ठीक है, याद रखिएगा। ईच टीम इज, तो ये जो आपका, ये तो एक ये हो गया, each team is entitled to a maximum of three hits in addition to blocking for returning the ball. अब एक टीम ने दूसरी टीम की तरफ में बॉल को हिट किया है, अब दूसरी टीम की जिम्मेदारी ये बनती है कि अब उनको जो है बॉल को फिर से हिट कर कर आपकी पहली वाली टीम की तरफ में लौटाना है। लेट्स से मैंने आपकी तरफ में बॉल हिट करके जो है मेरी टीम के किसी एक प्लेयर ने आपकी तरफ में बॉल पहुंचाई, अब आपकी टीम के प्लेयर जो है बॉल को हिट कर कर वापस मेरी तरफ पहुंचाने की कोशिश करेंगे।
तो यहाँ पर हर एक जो टीम है जब उसको बॉल रिसीव हो रही है अपने अपोनेंट तक वापस बॉल पहुँचाने के पहले वो उसको कम से कम तीन बार जो है मैक्सिमम हिट कर सकती है, यानी कि आपस में जो है तीन बार हिट कर कर वो बॉल को पहुँचा सकते हैं। तीन से अगर चौथी बार आपने अपने ही पाले में बॉल को हिट कर दिया पहुँचाने के पहले तो फिर वो फाउल हो जाता है, वो गिना, फिर वो जो है फॉल्ट में गिना जाता है। तो मैंने आपकी तरफ में बॉल मारी, अब आप जो है आपस में आप, आपकी तरफ आपके कोर्ट में बॉल अभी हवा में है, अब आप आपस में जो है एक दूसरे को हिट कर कर सर्व करने के लिए बॉल को पोजीशन कर रहे हैं, तो आप आपस में तीन बार बॉल को अपने पाले में हिट कर सकते हैं। तीसरे तीसरे हिट के साथ में बॉल जो है आपका नेट क्रॉस करके मेरी तरफ आ जानी चाहिए। आप player can not hit the ball two times consecutively, और उसमें भी यह है कि आपका या मेरी टीम का कोई भी प्लेयर जो है एक कंसेक्यूटिवली लगातार दो बार जो है बॉल को हिट नहीं कर सकता। लेट्स से आपने बॉल मेरी तरफ मारी थी, मेरी टीम में अब एक प्लेयर मैं हूं, मैंने एक बार बॉल को जो हिट करके अपने किसी दूसरे प्लेयर की तरफ पहुंचाना है। लेट्स से वो बॉल ऊपर की तरफ उड़ गई, वो किसी और की तरफ नहीं गई। अब उसको अगर मैंने दूसरी बार भी लगातार हिट कर दिया तो फिर ये चीज फाउल हो जा, फाउल हो जाएगी, इसको फिर ये जो है फिर फाउल में गिना जाएगा और उसका फिर आपको एडवांटेज मिलेगा। एक टीम का एक प्लेयर सिर्फ एक ही बार हिट कर सकता है, अब उसको दूसरी बार भी अगर बॉल को हिट करना है तो उसके पहले किसी और प्लेयर का उसको कम से कम एक बार हिट करना जरूरी है। आपने बॉल मेरी तरफ मारी, मैंने एक बार उसे हिट कर दिया, अब अगर कोई दूसरा प्लेयर मेरी टीम का उसको हिट करता है उसके बाद में हिट करता हूं तब तो ठीक बात है, मगर एक बार आपने बॉल मारी, मैंने उसे एक बार हिट किया, उसके बाद फिर मैंने उसे हिट कर दिया दो बार कंसेक्यूटिवली, तो फिर ये चीज जो है अलाउड नहीं है, तो फिर उस केस में फॉल्ट हो जाता है, उस केस में फिर फाउल गिना जाता है। अब a team scores a point by successfully landing the ball on the opponent's court और when the opponent team commits a fault और receives a penalty. अब आपको पॉइंट यहां पे कैसे मिलता है? आप और मैं अगर लेट से मैच खेल रहे हैं, अगर आपकी टीम वाले का प्लेयर जो है उसने मेरे कोर्ट में बॉल गिरा दी या मेरी टीम वालों ने अगर आपके कोर्ट में बॉल गिरा दी तो फिर पॉइंट मिलेगा। अगर मैंने आपकी तरफ में बॉल गिरा दी तो मुझे एक पॉइंट मिल जाएगा। आप आप लोगों ने अगर मेरी तरफ बॉल गिरा दी मेरे कोर्ट में तो आपको एक पॉइंट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर मेरी तरफ से कोई पेनल्टी, कोई फॉल्ट वगैरह हो गया, आपको कोई पेनल्टी मिल गई तो एक पॉइंट मिल जाएगा, आ, आ, तो एक पॉइंट मिल जाएगा आप लोगों को। और इसी तरह से अगर आपकी तरफ में से कोई, कोई पेनल्टी वगैरह हो गई, कोई आप, आपकी तरफ से कोई फॉल्ट हो गया तो उस केस में फिर एक पॉइंट मिल जाएगा मुझे। इस तरीके से जो है गेम आपका आगे चलता है। चलें आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज जो आती है उसका नाम है रैली। अब हम लोगों ने जब बैडमिंटन पढ़ा था तब भी इसका जिक्र आया था, और उसके बाद भी जब हम लोगों ने टेबल टेनिस के बारे में बातचीत करी थी तब भी जिक्र आया था। मगर मैं फिर भी एक बार आपको समझा देता हूं कि रैली का मतलब क्या होता है। लेट्स से कि हम लोग volleyball खेल रहे हैं, हमारे बीच में नेट है, इस तरफ मेरी टीम है और उस तरफ आपकी टीम है। अब अगर मैंने यहां से बॉल आपकी तरफ सर्व करी, आपने फिर आपके प्लेयर्स ने बॉल फिर मेरी तरफ सर्व करी, मैंने फिर बॉल आपकी तरफ सर्व करी, आपने फिर मेरी तरफ सर्व करी, और इस तरीके से लगातार गेम चल रहा है। मैं आपको बॉल मार रहा हूं, आप मुझे बॉल मार रहे हो, लगातार जो है सर्विस अपनी बनी हुई है। एग्जैक्टली उसी तरह से जिस तरह से आपने बैडमिंटन के गेम में मैंने शटल कॉक को हिट किया, फिर आपने हिट किया, फिर मैंने हिट किया, फिर आपने हिट किया, अब ये गेम चल रहा है ना, आप शटल कॉक मेरे कोर्ट में गिरा पा रहे हो ना मैं आपके कोर्ट में गिरा पा रहा हूं। वही बात आपका टेबल टेनिस में थी कि कोई भी पॉइंट आपका स्कोर नहीं कर पा रहा, लगातार वो सर्विस आपकी चल रही है। वही चीज यहां पर है, उस चीज को हम लोगों ने वहां पर रैली बोला था, इसी चीज को यहां पर रैली बोला जा रहा है कि अगर मैं बॉल हिट कर रहा हूं आपकी तरफ और आप मेरी तरफ हिट कर रहे हो, फिर मैं आपकी तरफ कर रहा हूं, आप मेरी तरफ कर रहे हो, और लगातार ये प्रोसेस चल रही है, तो इसको जो है रैली बोला जाता है। या फिर रैली जो है वो सीक्वेंस है प्लेइंग एक्शंस का From the moment of the service hit by the server until the ball is out of the play. मतलब ये कि जब तक अब ये गेम चलता रहेगा, अब या तो बॉल जो है आपका बाहर गिर जाए आपका आपका ग्राउंड वगैरह से और उसको फिर से जो हमको सर्विस स्टार्ट करना पड़े, या फिर दोनों में से कोई एक जो है जब तक आपका पॉइंट स्कोर ना कर ले तब तक ये जो पूरी प्रक्रिया चल रही है, मैं आपको बॉल मार रहा हूं, आप मुझे मार रहे हो, मैं फिर आपको दे रहा हूं, आप फिर मुझे मार रहे हो, ये प्रोसेस जो सर्विस एक दूसरे के साथ में एक दूसरे के रिस्पेक्ट में चल रही है, जब तक आपका या तो बॉल जो है बाहर गिर नहीं जाती, आपका out of service service area के बाहर नहीं चली जाती, या फिर कोई ना कोई एक पॉइंट आपका स्कोर नहीं कर लेता। कुल मिला के जब तक बॉल आपका आउट ऑफ प्ले नहीं हो जाती, उसके बाद फिर उसको लाके किसी को फिर से सर्व करके रैली आपको शुरू करना पड़ेगी। ये तब ये जो प्रक्रिया जब तक चलती रहेगी इसको बोला जाता है rally. If the serving team wins a rally it scores a point and continue to serve. Let's say अब आपकी और आप और मैं जो है मैच खेल रहे हैं एंड मैंने जो है अब आपको सर्व करना शुरू किया, यहां से मैंने आपको सर्व किया, आपने या मेरी टीम वालों ने आपको सर्व किया, आपने फिर मेरी तरफ बॉल मार दी, फिर मैंने आपको आपकी तरफ मार दी, फिर आपने मेरी तरफ मार दी, अब मैच चल रहा है, मैं आप सर्विंग टीम था मगर इस रैली की शुरुआत में और आप जो है रिसीविंग टीम है। अब अगर मेरी टीम ने अपना एक अगर मेरी टीम जो है उसने रैली जीत ली, रैली जीतने का मतलब क्या हो जाएगा, आपकी तरफ में बॉल गिरा दी, तो एक तो मुझे एक पॉइंट मिलेगा मेरी टीम को, दूसरी चीज यह है कि मैं अभी भी आपको सर्व करना जारी रखूंगा। अब जो आ, आ, अगर मुझे पॉइंट मिल गया आपकी तरफ में बॉल गिर गई, उसके बाद में बॉल फिर से मैं लूंगा और मैं फिर आपको सर्व करना जारी रखूंगा। इसी तरीके से अगर आपकी रिसीविंग टीम जो है उन्होंने रैली जीत ली, मतलब उन्होंने बॉल मेरे कोर्ट में गिरा दी, तो फिर आपको एक पॉइंट मिल जाएगा और अगली जो सर्विस होगी या फिर अगला जो सर्व होगा वो आप करोगे। ईच टीम में इस तरीके से जो है आपका गेम चलता है, ठीक है जी। आ, तो पहले सेट की बात कर लें या पहले सेट, दूसरे सेट या तीसरे सेट की भी बात कर लें, गेम इस तरह से चलता है कि मैं, मैंने आपको सर्व किया, आपने मुझे सर्व किया, मैंने आपको सर्व किया, आपने मुझे सर्व किया, इस तरह से अब मैच अपना जो लगातार चल रहा है, ये रैली बनी हुई है। मगर शुरुआत क्योंकि मैंने करी थी तो मैं अपना सर्वर कहलाऊंगा और आप रिसीवर कहलाएंगे। अगर मैंने पॉइंट गिरा दिया आपकी तरफ में, रैली खत्म हुई, तो फिर इसको यह बोला जाता है कि मैंने रैली जीत ली है, मुझे एक पॉइंट मिलेगा और सर्विस करने का अधिकार अभी भी मेरे पास है। इसी तरह अगर आपने मेरी तरफ गिरा दिया, आप रिसीवर थे, मैं सर्वर था, तो आपको एक पॉइंट मिल जाएगा, यह बोला जाएगा कि आपने रैली जीत ली और अब अब जो है सर्विस करने का अधिकार आपका हो जाएगा। इस तरह से मैच अपना आगे चलता है। ईच टीम में request a maximum of two time outs of 30 seconds each and six substitutions per set. तो जब आपका एक सेट वगैरह चलता है उसमें मैक्सिमम आप सब्स्टिट्यूशन कितने कर सकते हो, छह प्लेयर्स का सब्स्टिट्यूशन कर सकते हो। छह प्लेयर ही एक वक्त में मैच खेल रहे हैं तो आप चाहो तो सारे के सारे प्लेयर्स जो है सब्स्टिट्यूट कर सकते हो एक सेट में एक बार में। छह सब्स्टिट्यूशन तक हो सकते हैं और दो बार आप 30-30 सेकंड के दो टाइम आउट ले सकते हो। 30-30 सेकंड के लिए मैच आप रुकवा सकते हो। दोनों टीमों का ये एंटाइटलमेंट है, यानी कि अगर एक टीम ने 30-30 सेकंड के लिए रुकवाया तो एक मिनट के लिए एक टीम मैच रुकवा सकती है और एक टीम एक मिनट के लिए एक टीम मैच रुकवा सकती है। तो एक सेट में कुल मिला के आप 120 सेकंड्स तक या फिर यूं बोलूं कि दो मिनट तक जो है मैच को रुकवा सकते हैं, पहली चीज। और दोनों टीमों को छह छह सब्स्टिट्यूशंस अलाउड होते हैं। अगला, आगे बढ़ते हैं। अब player of the starting line में, स्टार्टिंग लाइनअप में leave the game but only once in a set. The player may re enter but only once in a set and only to the previous position to the lineup. ये अपना लाइनअप है। लेट्स से आपका सेकंड प्लेयर जो है एक आपका ये मैच अभी बाहर जाना चाहता है, ये इसकी जगह आप किसी और को सब्स्टिट्यूट करवाना चाहते हो, तो ये एक बार जो है एक सेट में बाहर जा सकता है। लेट्स से अभी आपका सेकंड सेट चल रहा था, सेकंड सेट में आपका सेकंड प्लेयर एक बार बाहर जा सकता है। अब अगर ये इस गेम में फिर से वापस आना चाहता है तो एक बार ये वापस भी आ सकता है, मगर ये जिस पोजीशन पे गया था इसको उसी पोजीशन पर वापस आना पड़ेगा, इसके अलावा किसी और पोजीशन पर ये वापस नहीं आ सकता। वो बात यहाँ पे लिखी हुई है कि आपका जो स्टार्टिंग लाइनअप है, यानी कि हर एक सेट के पहले जो आपने पोजीशंस वगैरह बनाकर पेपर के ऊपर दी है आपके कोच ने, उस स्टार्टअप पोजीशन में, उस जो आपकी स्टार्टिंग लाइनअप की पोजीशन है, इसमें से कोई अगर प्लेयर आपका सेट आपका बाहर जाना चाहता है तो एक, एक सेट में एक बार वो बाहर जा सकता है और एक ही बार जो है वो वापस भी आ सकता है, मगर उसी पोजीशन पे। मतलब यह है कि अगर आपका लेट से थर्ड सेट चल रहा है, थर्ड सेट में आपका प्लेयर नंबर वन जो है वो बाहर जाना चाहता है तो एक बार वो बाहर भी जा सकता है, और उसके बाद अगर वो इसी थर्ड सेट में वापस आना चाहता है तो वो वापस भी आ सकता है, मगर उसको फिर इसी पोजीशन पर जाना पड़ेगा। अब एक बार जाने के और वापस आने के बाद में पहले वाले प्लेयर ने बोला कि नहीं मुझे तो फिर से जाना है, वो अलाउड नहीं है। दो बार आप बाहर नहीं जा सकते, एक बार आप बाहर जा सकते हो और एक बार आप अंदर आ सकते हो, एक ही एक सेट की बात हो रही है। आ, इसके बाद लेट से फोर्थ वाला सेट हुआ तो फोर्थ वाले सेट में अगर आपका पहला प्लेयर फिर बाहर जाना चाहे तो जा सकता है, एक बार बाहर जा सकता है और एक बार ये वापस अंदर आ सकता है फोर्थ वाले सेट में और फिफ्थ वाले सेट में। इस तरीके से एक एक सेट में कोई भी आपका जो प्लेयर है एक बार बाहर भी जा सकता है, अंदर भी आ सकता है, मगर अंदर अगर आएगा तो फिर उसको उसी पोजीशन पर आना पड़ेगा जिस पोजीशन पर वो गया था। ठीक है जी, ये याद रखना है। The player may re enter but only once in a set and only to the previous position in the lineup. All intervals between the set और set are of three minutes. अब ये जो आपके सेट वगैरह खेले जाते हैं, लेट से एक आपका सेट हो गया, अब दूसरा सेट आपका होना है, तो इनके बीच में जो टाइम रखा जाता है वो कितना रखा जाता है, तीन मिनट का रखा जाता है। इसको भी अपने को ध्यान रखना है। तो ये दो एक बातें हैं जिनका अपने को ध्यान रखना है। अब एक सेट जीतने के लिए आपको करना क्या पड़ता है, to win a set except the deciding fifth set. कुल मिला के अपने पांच सेट होते हैं, मैंने आपको बताया है। इस फिफ्थ वाले को अगर आप छोड़ देते हैं, अगर इस पांचवें सेट को छोड़ दें तो इसके अलावा आपके जो चार सेट हैं उनमें से अगर कोई भी सेट आप जीतना चाहते हो, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार में से कोई भी सेट अगर आप जीतना चाहते हो पांचवें वाले को छोड़ के, तो उसके लिए आपका जो भी टीम पहले पच्चीस पॉइंट स्कोर कर लेती है और मिनिमम दो पॉइंट की लीड के साथ में अगर स्कोर कर लेती है तो वो वो सेट को जीत जाती है। इसको समझना है। लेट से आपका पहला सेट शुरू हुआ, पहला सेट अगर होता है और उसमें आपकी टीम नंबर ए है और टीम नंबर बी है, टीम नंबर ए ने अगर पहले 25 पॉइंट स्कोर कर लिए और टीम नंबर बी से कम से कम वो दो पॉइंट की लीड पर चल रही है, यानी कि टीम नंबर के अगर 23 पॉइंट है, 22 पॉइंट है, 21 पॉइंट है, 20 है या फिर इससे भी कम अगर कोई नंबर ऑफ पॉइंट्स और टीम नंबर ए जो है वो 25 पॉइंट स्कोर कर लेती है, तब तो हम लोग बोलेंगे कि आपकी टीम ए जो है वो जीत गई है। तो याद रखिएगा कि कोई भी टीम अगर आपका पांचवें सेट को छोड़ के पहले चार में से कोई भी एक सेट जीतना चाहती है तो उसको क्या करना पड़ेगा, कम से कम 25 पॉइंट स्कोर करना पड़ेंगे और दो पॉइंट की लीड के साथ में करना पड़ेंगे। यानी कि अगर दूसरी टीम के कम से कम तेईस पॉइंट है, बाईस है, इक्कीस है, बीस है, इस तरीके से, और उसने पच्चीसवां पॉइंट स्कोर कर दिया, तब तो ये जीते हुए माने जाएंगे। मगर सपोज कर लीजिए कि आपकी टीम नंबर बी के चौबीस पॉइंट है और इसने टीम नंबर ए ने पच्चीसवां पॉइंट स्कोर कर दिया, तब टीम नंबर ए को जीता हुआ नहीं माना जाएगा। इस केस में इनको जो है आप दो पॉइंट की लीड बनाना पड़ेगी। या फिर इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि आपके टीम नंबर ए और टीम नंबर बी दोनों ने अगर 24-24 पॉइंट स्कोर कर दिया और टाई हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में ये मैच तब तक चलेगा जब तक इनमें से कोई भी एक दो पॉइंट की लीड नहीं ले लेता। यानी कि या तो आपका 26-24 हो जाए, 27-25 हो जाए, 29-27 हो जाए, मगर जब तक कोई भी एक टीम दो पॉइंट की लीड नहीं ले लेती तब तक ये मैच चलता रहेगा और जैसी किसी भी एक टीम को दो पॉइंट की लीड मिल गई वैसे ही मैच आपका खत्म हो जाएगा, या फिर हम लोग ये बोलेंगे कि ये जो सेट है आपका ये वाला खत्म हो गया। तो ये ध्यान रखने वाली बात है, अगर आपको कोई भी सेट वगैरह जीतना है तो पहली चीज तो ये कि आपके volleyball में फाइव सेट होते हैं, पांचवें सेट को छोड़ दिया जाए, फिफ्थ सेट को अगर हटा दिया जाए, पांच सेट टोटल होते हैं, मगर अगर आप पांचवें सेट को छोड़ दें तो इसके बाद जो आपके पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे चार सेट की अगर बात करें, इनमें से किसी भी सेट में क्या कहानी है, आपको 25 पॉइंट स्कोर करना है। जो भी टीम आपके 25 पॉइंट स्कोर कर लेगी वो जीत जाएगी, मगर पेंच क्या है, दो पॉइंट की लीड होनी चाहिए। मतलब ये दो पॉइंट, यानी कि अगर आपकी टीम नंबर ए और टीम नंबर बी अगर मैच खेल रही हैं, अगर टीम नंबर बी ने 23 पॉइंट स्कोर कर लिए हैं या 20 पॉइंट स्कोर कर लिए हैं या 21 पॉइंट स्कोर कर लिए और ऐसी कंडीशन में टीम है 25 पॉइंट स्कोर कर लेती है, तो ये 25 पॉइंट स्कोर करने के साथ साथ टीम नंबर बी से दो पॉइंट की लीड पे चल रही है, तब ये विजेता डिक्लेयर कर दी जाएगी। सपोज कर लीजिए कि कहानी यह बन गई है कि टीम नंबर ए और टीम नंबर बी दोनों के आपके 24-24 पॉइंट्स हो गए हैं, तो ऐसी कंडीशन में अगर ये 25वां पॉइंट स्कोर भी कर ले तो भी ये विजेता नहीं डिक्लेयर हो जाएगी। ऐसी कंडीशन में मैच तब तक आगे चलेगा जब तक दोनों में से कोई एक टीम दो पॉइंट की लीड ना ले ले। 25वां पॉइंट स्कोर होने के बाद की बात कर रहा हूं। तो अगर आपकी टीम नंबर ए जो है वो 26 पॉइंट स्कोर कर लेती है और ये 24 पर रह गई, तब आप विजेता हो जाएंगे। अगर ये 27 कर लेती है और ये 25 पर आ जाती है तब आप विजेता हो जाएंगे। मगर पॉइंट यह है कि अगर 24-24 पे अगर आप टाई हो गया तो उसके बाद में दो पॉइंट की लीड जब तक नहीं आएगी तब तक कोई एक विजेता नहीं होगा। और 25 पॉइंट स्कोर कर लिए उस वक्त अगर आप दो पॉइंट की लीड पर चल रहे हो तब आप जो है आपका सेट जीत जाओगे। और यह बात किस पे लागू होती है, पहले चार में से किसी भी एक सेट पे, पांचवें सेट के लिए बात लागू नहीं होती। एक मैच अगर आपको जीतना है तो पांच में से कम से कम आपको तीन सेट जीतना पड़ेंगे।
जैसे ही आपने तीन सेट जीते मैच आपका खत्म हो जाएगा। लेट से आपकी दोनों टीमें खेल रही हैं, टीम ए और टीम बी। अब इसमें से आपका टीम ए ने पहला सेट जीत लिया, दूसरा सेट जीत लिया और तीसरा सेट जीत लिया, तो चौथा और पांचवा खेलने की जरूरत ही नहीं है। तो फिर ऐसी कंडीशन में जो है सीधे सीधे सेटों में जीत गई है। मगर अगर आपकी यहाँ पे कहानी है कि पहला आपका टीम नंबर ए ने जीत लिया है, दूसरा सेट आपका टीम बी ने जीत लिया है, तीसरा सेट आपका टीम ए ने जीत लिया और चौथा सेट आपका टीम बी ने जीत लिया, तो उसके बाद में पांचवा सेट क्या हो जाएगा, डिसाइडिंग सेट हो जाएगा। दो सेट क्योंकि इसने जीत लिया, दो सेट इसने जीत लिया, ऐसी कंडीशन में जो पांचवा सेट हो जाएगा वो कैसा हो जाएगा, डिसाइडिंग सेट हो जाएगा। इसको याद रखिएगा। In the case of a two two tie, यानी कि अगर एक टीम ने भी दो सेट जीत लिए और दूसरी टीम ने भी दो सेट जीत लिए हैं, ऐसी परिस्थिति की बात कर रहे हैं। अगर किसी एक टीम ने तीन सेट जीत लिए हैं, लेट से टीम नंबर ए ने पहला सेट जीत लिया और टीम नंबर बी ने उसके बाद के तीन सेट लाइन से जीत लिए, तो टीम नंबर बी विजेता डिक्लेयर कर दी जाएगी, पांचवा सेट खेलने की जरूरत नहीं है। टीम नंबर ए ने लेट से दो सेट जीत लिया और उसके बाद टीम नंबर बी ने लाइन से तीन सेट जीत मारे, तो भी आ, तो फिर आपका टीम नंबर बी जीत जाएगी। पॉइंट यह है कि किसी भी टीम को जीतने के लिए तीन सेट की जरूरत है। तीन सेट अगर आपने सीधे सीधे स्ट्रेट जीत लिए तो फिर खेल खत्म है, उसके बाद फिर आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। मगर अगर ऐसा होता है कि कोई आपका अगर टाई हो जाता है, एक टीम ने दो सेट जीत ली और एक टीम ने दो सेट जीत लिया, ऐसी कंडीशन में फिफ्थ वाला सेट जो है वो डिसाइडिंग सेट होता है। और यहां पर अब 25 पॉइंट का मैच नहीं होता, यहां पर अब आपका 15 पॉइंट का मैच होता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, इंटरेस्टिंग भी है, इंपॉर्टेंट भी है। 15 पॉइंट का मैच होता है और यहां पर जो भी टीम आपके 15 पॉइंट स्कोर कर लेती है, मिनिमम दो पॉइंट की लीड के साथ में वो विजेता डिक्लेयर कर दी जाती है। मतलब टीम ए और टीम बी, अगर टीम बी ने 15 पॉइंट स्कोर कर दिए और इस वक्त टीम ए के या तो 13 पॉइंट है या 12 पॉइंट है या 11 है या 10 है, 9 है, 8 है, ऐसी कंडीशन में जो है आप विजेता डिक्लेयर कर दिए जाओगे। और अगर फिर वही होता है चौदह चौदह के केस में आ गए तो फिर उस केस में आगे चलते हैं जब तक कि आपका कोई भी दो पॉइंट वगैरह जो है कि लीड नहीं ले लेता है, उस कंडीशन में फिर जो भी दो पॉइंट की लीड लेगा उसको विजेता डिक्लेयर कर दिया जाएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बातचीत करेंगे लाइबेरोस के बारे में, जिनका जिक्र अभी पहले भी आया था। मैंने आपको बोला था कि लाइबेरोस क्या होते हैं, मैं आपको भी एक्सप्लेन करूंगा, तो अब उनकी बात आ गई है। अब हम लोग लाइबेरोस के बारे में बातचीत करेंगे। चल देखते हैं ना। अब ये जो दोनों हमारी टीमें volleyball के मैच में खेल रही हैं और एक दूसरे के खिलाफ कम्पीट कर रही हैं, दोनों टीमों को ये अधिकार होता है कि ये दो आपके प्लेयर्स को डेजिग्नेट कर सकती हैं अपने स्पेशलिस्ट डिफेंसिव प्लेयर्स के तौर पर, जिनको लाइबेरोस बोला जाता है। तो लाइबेरोस का मतलब क्या होता है? लाइबेरोस का मतलब होता है स्पेशलिस्ट डिफेंसिव प्लेयर्स। और हर एक टीम के पास में ये राइट है कि अपनी टीम के किन्हीं भी दो खिलाड़ियों को वो ये बोल सकते हैं कि ये हमारे लाइबेरोज हैं, या फिर इस तरह से बोलूं कि ये हमारे स्पेशलिस्ट डिफेंसिव प्लेयर्स हैं, यानी कि डिफेंस वगैरह के लेकर को लेकर ये हमारे स्पेशलिस्ट प्लेयर हैं। एक बात याद रखिएगा कि जब भी दोनों टीमों के जो दो आपके लाइबेरोज होते हैं, उनमें से एक वक्त पर ग्राउंड पर आपका सिर्फ एक ही लाइबेरो मौजूद हो सकता है, और ये जो बंदा है इसको बोला जाता है एक्टिंग लाइबेरो। इसके अलावा जो आपका दूसरा लाइबेरो है उसको आप लोग सेकेंड लाइबेरो बोलते हैं। मगर याद रखिएगा एक वक्त पर आपके दोनों लाइबेरो जो है कोर्ट पर प्रेजेंट नहीं हो सकते, only one libero may be present at a court at any one time. अब लाइबेरोज वगैरह जो हैं, क्योंकि इनको अलग से एक नाम दिया गया है और बोला गया है कि इनकी एक स्पेसिफिक एक पोजीशन है, एक स्पेसिफिक काम है कि आप भाई हमारे डिफेंस पे ध्यान देंगे, आप हमारे स्पेशलिस्ट डिफेंसिव प्लेयर हैं। तो क्योंकि अब आपको स्पेशलिस्ट डिफेंसिव प्लेयर बनाया गया है, इसलिए इनको दूसरे जो प्लेयर्स वगैरह हैं उनसे अलग करने के लिए, जैसे फुटबॉल में या फिर आपके दूसरे गेम्स में आपका जो गोली होता है या जो गोलकीपर होता है उसकी यूनिफॉर्म आपके दूसरे प्लेयर्स वगैरह से थोड़ा अलग होती है, क्योंकि वो उसका स्पेसिफिक एक काम है, वो एक पर्टिकुलर चीज के लिए स्पेशलिस्ट के तौर पर खड़ा किया गया। उसी तरह से यहाँ पर आपके जो स्पेशलिस्ट डिफेंसिव प्लेयर्स हैं जिनको लाइबेरोज बोला जाता है, इन लाइबेरोज की जो यूनिफॉर्म होती है वो आपके जो दूसरे आपकी टीम के प्लेयर्स वगैरह हैं उनसे थोड़ी सी अलग होती है। उनके डोमिनेंट जो कलर्स वगैरह होते हैं उनसे अलग कलर की जो है यूनिफॉर्म ये पहनते हैं। जैसे ये जो फोटोग्राफ आपको देखने को दिख रही है, इसमें अब ये जो प्लेयर है ये आपकी ये जो टीम खेल रही है इनका लाइबेरो है या फिर इनका स्पेशलिस्ट डिफेंस प्लेयर है। अब ध्यान से देखिएगा, इसके जो कपड़ों का कलर है और इन आपके जो दूसरी टीम के प्लेयर्स हैं इनके जो कपड़ों का कलर है ये अलग है। इन्होंने व्हाइट कलर की जर्सी पहन रखी है जो आपके दूसरे प्लेयर्स वगैरह हैं, और ये जो आपका लाइबेरो है इसने क्या कर रखा है, इन्होंने ब्लैक कलर की जर्सी या फिर ब्लैक कलर की आपकी ड्रेस पहन रखी है। खेली एक ही टीम के लिए रहे, मगर आपका क्योंकि लाइबेरो की एक स्पेसिफिक पोजीशन है और इसकी एक, इसको आपको अलग स्पेसिफाई करके बताना है, तो आपने इसको इस तरीके से अलग से जो है यहाँ पर अलग तरीके की जर्सी वगैरह पहनाई है ताकि क्लियर समझ में आ जाए कि आपका लाइबेरो कौन है और उसको कहां पे खड़ा होना है। और दूसरे भी प्लेयर्स वगैरह जो है उनके बीच में और लाइबेरो के बीच में जब आपका गेम चल रहा हो तो किसी तरीके का कोई आ, आ, किसी तरीके का ये नहीं हो कि कोई कोऑर्डिनेशन वगैरह में दिक्कत हो या फिर किसी तरीके का कोई, का कोई कंफ्यूजन वगैरह हो जाए। एक लाइबेरो जो है is allowed to replace any player in a back row position. अब मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि आपको भैया अपनी इस तरीके से पोजीशन वगैरह बनाकर देना पड़ती है कि आपका कौन सा प्लेयर कहां पे खड़ा होगा। ये आपके फ्रंट रो प्लेयर्स कहलाते हैं और ये आपके जो है बैक रो प्लेयर्स कहलाते हैं। तो आपका जो लाइबेरो है वो आपके जो बैक रो प्लेयर्स हैं, यानी कि यहां पर देखा जाए तो एक छह पांच, इनमें से किसी को भी जो है रिप्लेस कर सकता है। फ्रंट रो में वो खड़ा नहीं होता, आपका लाइबेरो हमेशा बैक रो में खड़ा होता है और वहां पर वो किसी भी आपके प्लेयर को बैक रो में रिप्लेस कर सकता है। यानी कि अगर आप चाहो तो आपके बैक रो में किसी भी एक प्लेयर को हटा के उसकी जगह पे आप अपना लाइबेरो या फिर यूं बोलूं कि आपका स्पेशलिस्ट डिफेंस प्लेयर जो है उतार सकते हो। ठीक है जी, याद रखिएगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात है जो बहुत ध्यान से सुनना है और इसको ध्यान रखना है क्योंकि ये गेम को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बना देती है और यहाँ पे बहुत फॉल्ट्स वगैरह भी होते हैं, बहुत ज्यादा फाउल्स वगैरह भी होते हैं। A player is restricted to perform as a back row player and is not allowed to complete an attack hit from anywhere if at uh, uh, including player uh, including playing court and free zone if at the moment of the contact the ball is entirely higher than the top of the net. अब एक इंटरेस्टिंग बात है, ये जो लाइबेरो है, अगर आपकी बॉल हम और लेट से मेरी और आपकी टीम अगर गेम खेल रही है, मैंने आपकी तरफ बॉल मार दी या फिर आपने मेरी तरफ बॉल मार दी, अगर आपकी बॉल, इंटरेस्टिंग बात है, किसी भी वक्त अगर किसी भी पाले में है और उस वक्त अगर उसकी हाइट जो है नेट की जो टॉप हाइट है उससे ऊपर है, इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। किसी भी वक्त पे लेट से आपकी, लेट से मैंने आपकी तरफ बॉल मार दी या बॉल आपने मेरी तरफ मार दी, अब बॉल इस वक्त लेट से मेरी मेरी तरफ है, आपने बॉल मेरी तरफ मारी और बॉल मेरे पाले में, मगर जो नेट का जो टॉप मोस्ट पॉइंट है या नेट की जो टॉप हाइट है, बॉल अभी उससे ऊपर की तरफ है। ऐसी परिस्थिति में आपका जो लाइबेरो है ना तो वो बॉल पे अटैक कर सकता है और ना वो बॉल के साथ में ना वो बॉल के साथ में कोई और फंक्शन वगैरह परफॉर्म कर सकता है फ्रंट रो का। वो आपका बैक रो में एक तो रिस्ट्रिक्टेड है, वो फ्रंट में आ नहीं सकता, और वो अटैक वगैरह जो है अटैक हिट में कहीं किसी भी तरीके से आपका पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड, इसको समझने की कोशिश करते हैं। मैंने आपकी तरफ बॉल मारी, आपने बॉल फिर से मेरी तरफ मार दिया, बॉल मेरे पाले में आ तो गई है, मगर उसकी जो हाइट है अभी वो बॉल हवा में है और उसकी हाइट अभी आपकी जो नेट की जो टॉप हाइट है उससे ऊपर है, ठीक। ऐसी परिस्थिति में अब अगर मेरी तरफ से कोई प्लेयर बॉल को फिर से आपका उछल गया, जंप करके मारना चाहता है आपकी तरफ पहुंचाने के लिए, तो उसको अटैक हिट बोला जाएगा। ये अटैक हिट आपका लाइबेरो नहीं मार सकता, इसको याद रखिएगा। अगर बॉल आपका आ, नेट से, नेट की हाइट से ऊपर है, अगर बॉल आपका नेट की हाइट से नीचे की तरफ आ गई तब लाइबेरो जो है अटैक हिट ले सकता है, मगर एज सच वो आपका अटैक हिट नहीं मार सकता। बस वही बात लिखी है, the player is restricted to perform as a back row player. तो पहली चीज तो ये कि ये फ्रंट रो में नहीं आ सकता, ये बैक रो में ही रहता है, पहली चीज। And is not allowed to complete an attack hit, ये किसी भी तरीके से अटैक हिट नहीं मार सकता। अटैक हिट का मतलब क्या कि बॉल को फिर से मार के आपकी तरफ पहुंचाना, ये अटैक हिट नहीं मार सकता कहीं से भी, अपना आपका बैक एंड पोजीशन से भी नहीं मार सकता, फ्रंट में तो खैर आ ही नहीं सकता। कब तक नहीं मार सकता? जब तक आपकी बॉल जो है हवा में एक ऐसी हाइट पर है जो नेट की टॉप हाइट से ऊपर है। अगर उसकी हाइट नेट की हाइट से कम होती है, नेट की टॉप हाइट से वो नीचे की तरफ में आती है, उसके बाद में लाइबेरो जो है आपका अटैक हिट मार सकता है, मगर उसके पहले जो है वो अटैक हिट नहीं मार सकता। They may not serve, block और अटेम्प्ट टू ब्लॉक। इसके अलावा आपकी जो बॉल है, लेट्स से अब अगर मेरी तरफ से आपको मुझे सर्व करना है तो कोई एक प्लेयर बॉल आपकी तरफ मारेगा और उसके बाद फिर बॉल आपके पास जाएगी, फिर आप मुझे मारोगे, फिर इस तरह से जो है रैली वगैरह चलेगी और इस तरीके उसके बाद फिर कोई एक जो है दूसरे के कोर्ट में बॉल गिरा के पॉइंट स्कोर करेगा। तो सबसे पहले जो बॉल मार के आपकी तरफ मैंने पहुंचाई या आपने मेरी तरफ पहुंचाई, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सर्व करना। आपका जो लाइबेरो है वो कभी भी बॉल को सर्व नहीं करता, याद रखिएगा, ना वो बॉल को ब्लॉक करता है ना वो अटेम्प्ट करता है उसको ब्लॉक करने की। इसके अलावा अगर आप एक लाइबेरो को रिप्लेस कर देते हैं दूसरे लाइबेरो से, या फिर एक प्लेयर को रिप्लेस कर कर उसकी जगह पे लाइबेरो लेकर आते हैं, तो इसको सब्स्टिट्यूशन में काउंट नहीं किया जाता। हमने थोड़ी देर पहले बातचीत करी थी कि आप छह सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं। अब लेट से आपने छह बार सब प्लेयर्स वगैरह को सब्स्टिट्यूट कर दिया, अब उसके बाद आप सातवीं बार एक प्लेयर को हटा के उसकी जगह पे लाइबेरो लेकर आ गए, तो ये भी अलाउड है। फिर ये नहीं बोला जा सकता कि आपके छह सब्स्टिट्यूशन हो चुके हैं, क्योंकि लाइबेरो का जो रिप्लेसमेंट है उसको सब्स्टिट्यूशन के तौर पर नहीं गिना जाता। आपने किसी को हटा के लाइबेरो को ला दिया, लाइबेरो को हटा के आपने किसी और प्लेयर को अगर डाल दिया अंदर, तो इसको सब्स्टिट्यूशन नहीं गिना जाता। या फिर सातवें आठवीं बार पे भी हो जाएगा, छह बार आप सब्स्टिट्यूट कर कर चुके हो प्लेयर्स को, सातवीं बार में और आठवीं बार में आपने अपने लेट से दो लाइबेरो रिप्लेस करवा दिए दो प्लेयर से, तो इनको सब्स्टिट्यूशन नहीं गिना जाता और ये रिप्लेसमेंट्स अलाउड होते हैं। Uh, they they are unlimited, but they may uh, they must be a uh, they must be a completed rally, there must be a completed rally between two libero replacements. अब एक बात याद रखिएगा कि इस तरीके से हम लोग लाइबेरो वगैरह को कितनी भी बार रिप्लेस वगैरह करवा सकते हैं, मगर ये लाइबेरो रिप्लेसमेंट वगैरह जो है uh, होने के लिए एक रैली कंप्लीट होना जरूरी है। यानी कि एक बार आपने मेरी तरफ बॉल मारी, मैंने आपकी तरफ मारी, अब लगातार ये सर्विस चल रही है, अब या तो बॉल आप मेरी तरफ गिरा दो या मैं आपकी तरफ गिरा दूं तो ये सर्विस खत्म हो। जैसे ये सर्विस खत्म होगी उसके बाद अगर मैं चाहूं तो अपनी तरफ एक लाइबेरो को रिप्लेसमेंट करवा सकता हूं, आप चाहो तो आप अपनी तरफ एक लाइबेरो को रिप्लेसमेंट करा सकते हो। मगर जब ये सर्विस चल रही है उस बीच में अगर आप ये कोशिश करो या मैं ये कोशिश करूं कि हम लोग अपने प्लेयर्स को हटा के लाइबेरो का रिप्लेसमेंट करा लें, तो वो चीज अलाउड नहीं है। तो आप लाइबेरोस को अपने जो नॉर्मल सब्सटीट्यूशंस हैं, जो छह सब्सटीट्यूशंस आपके एक सेट में अलाउड हैं, उसके अलावा आप जितनी बार चाहो उतनी बार एक सेट में लाइबेरो का रिप्लेसमेंट कर सकते हो, मगर शर्त इतनी है कि एक रैली कंप्लीट होना जरूरी है। दो, एक रैली कंप्लीट हुई है, दूसरी शुरू नहीं हुई, उसके बीच में आप चाहो तो जितनी बार लाइबेरो रिप्लेसमेंट करा सकते हो। चलती हुई रैली के बीच में या चलती हुई सर्विस के बीच में आप रिप्लेसमेंट नहीं करवा सकते, याद रखिएगा इस बात को। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बातचीत करेंगे volleyball की जो फंडामेंटल स्किल्स हैं उसके बारे में, जिनकी मदद से इस गेम को खेला जाता है। चलें देखते हैं सर। तो फंडामेंटल स्किल्स बेसिकली वो टेक्निक्स हैं या वो चीज़ें हैं या फिर वो स्किल्स वगैरह हैं जिसकी मदद के बिना आप volleyball खेल नहीं सकते या फिर volleyball game में अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते। तो पहले हम लोग इन स्किल्स के नाम देखेंगे और उसके बाद इनमें से वो इंपॉर्टेंट स्किल्स जो हमारी बुक में मेंशन्ड है उनके बारे में हम लोग डिस्कशन वगैरह भी करेंगे। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट जो फंडामेंटल स्किल है वो होती है आपकी सर्विस। सर्विस का मतलब होता है बॉल को आपका अपोनेंट की तरफ में भेजना या फिर सर्व करना। सपोज कर लीजिए कि आप और मैं मैच खेल रहे हैं, फिर मेरी और आपकी टीम जो है मैच खेल रही है, बीच में हमारा नेट है। अब अगर गेम शुरू करना है या गेम का कोई एक सेट अगर शुरू करना है तो किसी को तो बॉल जो है दूसरे टीम की तरफ भेजनी पड़ेगी, तो ये आपकी सर्विस कहलाती है। कैसे? अब अगर जैसे मैं अगर मेरी टीम जो है वो आपकी तरफ में बॉल भेजना चाह रही है तो एक मेरा कोई भी एक प्लेयर जो है वो बॉल को आपकी तरफ मारकर जो है भेजेगा, फिर आप उसको वापस मार के मेरी तरफ भेजेंगे, फिर मैं उसको हिट करूंगा। इस तरह से अपना जो है फिर एक रैली या फिर एक गेम शुरू हो जाएगा। अब इसको शुरू करने के लिए जो पहली बार बॉल आपकी तरफ भेजी गई थी इसको सर्विस बोला जाता है। तीन तरीके से ये सर्विस की जाती है, टेनिस सर्विस, दूसरा होता है जंप एंड सर्व और तीसरा होता है फ्लोटिंग सर्विस। टेनिस सर्विस के बारे में भी हम लोग डिटेल में बातचीत करेंगे। जंप एंड सर्व का मतलब यह है कि आप बॉल के साथ में एक सर्टेन हाइट तक उछलते हैं और उसके बाद में ग्राउंड पर लैंड करने से पहले आपने बॉल को मारा है volleyball को, और उसके बाद में आपके अपोनेंट की तरफ आपने भेज दिया। तीसरा होता है फ्लोटिंग सर्विस। फ्लोटिंग सर्विस में आप खुद नहीं उछलते, आप बॉल को ऊपर उछालते हैं और उसके पहले की बॉल नीचे आ सके, आपके सर के ऊपर रहे, तब आप जो है बॉल को हिट कर देते हैं और उसके बाद आपके अपोनेंट की तरफ में आप बॉल को भेज देते हैं। अब टेनिस सर्विस क्या होती है? बेसिकली जिस तरह से हम लोग टेनिस में सर्व करते हैं कि आप एक सर्टेन हाइट तक टेनिस में बॉल को लेकर जाते हैं और उसके बाद में फिर छोड़ते हैं और वो नीचे उतरे उसके पहले आप रैकेट से मार देते हैं। लगभग कुछ ऐसी कहानी होती है, उसके बारे में भी हम लोग आगे देखेंगे। जैसे यहाँ पर ये बताया, जैसे इसमें पोस्चर वगैरह की मदद से भी बताया जा रहा है, टेनिस सर्व है एक तरीके से, मगर अभी इसको डिटेल में बात करेंगे। Jump and serve and floating service हमने देख लिया, आसान है। टेनिस सर्विस अभी हम लोग देखेंगे। तो बेसिकली ये तीन तरीके की सर्विस होती हैं। इसके बाद में दूसरा आता है पास, कि अब अगर बॉल आपकी तरफ पहुंचाई गई है, लेट्स से एक खिलाड़ी ने मेरी तरफ से आपकी तरफ में बॉल पास कर दी, या फिर आपके खिलाड़ी ने मेरी तरफ एक मेरे खिलाड़ी ने आपकी तरफ बॉल सर्व कर दी, फिर आपके खिलाड़ी ने मारी, फिर वो मेरी तरफ आई, फिर मेरे खिलाड़ी ने मारी, वो आपकी तरफ गई, और इस तरह से एक रैली जो है वो बन गई। अब इसमें जो लगातार हम लोग बॉल एक से दूसरे की तरफ में भेजते जा रहे हैं, इसके लिए जो हिट्स किए जा रहे हैं इनको बोला जाता है पास। अब ये पासेस वगैरह भी जो है चार तरीके के होते हैं। पहला होता है अंडर आर्म पास, दूसरा होता है ओवरहेड पास, तीसरा होता है फॉरवर्ड डाइव एंड पास और चौथा होता है one arm pass with with side rolling. Under arm pass का मतलब क्या है, जो आप अपने कंधों के नीचे से जो है शॉट अगर लेते हैं या कंधों के नीचे से बॉल को हिट करते हैं, पास करते हैं, तो आपका अंडर आर्म पास हो गया। ओवरहेड पास जो आपका सर के ऊपर से मारा जाता है। तीसरा आपका फॉरवर्ड डाइव एंड पास किया आपने भाई आगे की तरफ डाइव करते हुए जो है बॉल को मारा है और उसके बाद अगर आप गिर भी जाओ तो क्योंकि वहाँ पे रेत वगैरह पड़ी होती है तो उतना कोई आपको ऐसा चोट वगैरह नहीं लगती। आप डाइव करते हुए जो है अगर आप बॉल को हिट करते हैं तो आपका डाइव एंड पास हो गया। And one one arm pass with side rolling, तो अगर आपने एक हाथ से हिट किया है इस तरह से कि आपका दूसरा हाथ लगातार रोल कर रहा था ताकि आपका बैलेंस बना के रखा जा सके, तो वो one arm pass with side rolling कहलाता है। इसमें से भी कुछ पासेस वगैरह के बारे में भी देखेंगे, आ, मगर कुल मिला के याद रखना है कि ये चार तरीके के आपके पासेस वगैरह होते हैं। इसके बाद में सेटअप, सेटअप जो है अब क्या होता है वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। सेटअप की एक कैटेगरी होती है जिसको हम लोग ओवरहेड या फिर वॉली पास बोलते हैं, अभी इसको हम लोग आगे देख रहे हैं। नेक्स्ट आता है अटैक। अटैक में दो तरीके, एक ही तरीका होता है, या तो आप स्मैश करते हो बॉल को या फिर आप स्पाइक करते हो, ये भी हम लोग अभी आगे देखेंगे। कुल मिला के इसका सिंपल सी बात यह कि आपने एकदम से अगर बॉल को मारा है तेजी से ताकि वो सामने वाले के आपके कोर्ट में लैंड करे और आपको एक पॉइंट मिल जाए, तो उसके लिए आपको स्मैश या फिर स्पाइक करना होता है। जैसे अगर मुझे आपकी तरफ में बॉल को हिट करना है तो मैं उसको नीचे की तरफ अपना हाथ जो है नीचे की तरफ हिट करते हुए अटैक करूंगा ताकि आप बॉल जो है आके गिरे आपके कोर्ट में, और उसको स्मैश या स्पाइक बोला जाता है। यहाँ पर यह चीज़ बाकायदा बताई भी जा रही है कि अब ये बंदा जो है स्मैश या स्पाइक करके बॉल को इनके कोर्ट में गिराने की कोशिश कर रहा है और ये लोग इसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं। ये कुछ फोटोग्राफ्स वगैरह हैं। अगला आता है ब्लॉक। ब्लॉक का मतलब इसमें अगर आपकी जो बॉल वगैरह जो आ रही है आपके अपोनेंट के टीम से, अगर बॉल आपका जो अपोनेंट वाला बंदा है, अपोनेंट की टीम जो है वो आपके तरफ में बॉल भेजने की कोशिश कर रहा है या गिराने की कोशिश कर रहा है, तो वो आप बॉल आपकी तरफ आ ही ना पाए उसके पहले पहले अगर आप रोक दो तो उसको ब्लॉक बोला जाता है। आप ब्लॉक के लिए आप जनरली करते ये हो कि दोनों हाथ ऊपर करके इस तरीके से जो एक पोस्चर बनाते हैं, जैसे आप हैंड्स अप का पोस्चर बनाते हैं, और उसकी मदद से बॉल को रोकने की कोशिश करते हैं, इसको ब्लॉक बोला जाता है। अगर एक बंदा इस काम को कर रहा हो तो ये सिंगल ब्लॉक कहलाता है, और अगर दो लोग इस काम को कर रहे हैं तो उसको डबल ब्लॉक कहा जाता है। जैसे यहाँ पे दो लड़कियां जो हैं आपके अपोनेंट की टीम में जो बंदी है उसकी तरफ से जो बॉल फेंकी जा रही है उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर ये जो है आपका डबल ब्लॉक हो जाएगा। अब इसमें से अगर एक को हटा दें तो फिर ये सिंगल ब्लॉक हो जाएगा, ये ध्यान रखना है। चलें आगे, ये सिंगल ब्लॉक और डबल सिंगल ब्लॉक की फोटो भी है। एक हाथ से आप ब्लॉक करने की कोशिश कर रहे हैं, दो हाथ से ब्लॉक करने की कोशिश की जा रही है, ये डबल ब्लॉक आ गया। चलें, तो यहाँ तक हम लोगों ने जनरल जनरल टर्म्स की बात कर ली। अब जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि कुछ स्पेसिफिक टर्म्स जो बुक में लिखे हुए हैं उनको डिस्कस करना है। फंडामेंटल स्किल्स में सबसे पहले सर्विस की बात करनी थी। सर्विस में jump and serve and floating service हमने देख लिया। अब टेनिस सर्विस जो है उसको डिटेल में जरा देखते हैं। चलें, तो टेनिस सर्विस के बारे में अब अपने को बातचीत करनी है। देखिए, टेनिस सर्विस इसका नाम ही इसलिए दिया गया है क्योंकि वो पोस्चर जिसमें आप सर्व करते हैं volleyball को, ये उसी तरीके का है जिस तरीके से टेनिस में जो है सर्विस वगैरह की जाती है। बस इतना सा फर्क आ जाता है, वहाँ पे टेनिस की बॉल और रैकेट होता है, यहाँ पर आप वही पोस्चर हाथ की मदद से बनाते हैं और आपके पास में एक volleyball होती है। तो आप कभी ध्यान से देखिएगा, टेनिस की सर्विस वगैरह के वक्त में वो बॉल को एक सर्टेन हाइट पर रखते हैं और उसके बाद में फिर हाँ वो हाथ हटा के जैसे ही छोड़ते हैं, फिर पूरा का पूरा स्विंग करते हुए जो है फिर वो बॉल रैकेट को रैकेट से बॉल को हिट करते हैं और उसके बाद में आपकी सर्विस शुरू होती है। मोर और लेस उसी तरीके की कोई चीज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है कि एक सर्टेन हाइट तक आप बॉल को लेकर जाते हैं पहले ऊपर और उसके बाद में फिर अपना वहाँ से उसको रिलीज करते हैं। अब इसके पहले की बॉल गिर पाए या फिर नीचे आ पाए, आपके सर के ऊपर ही जब वो बॉल रहती है तब आप अपनी आर्म को स्विंग करते हुए उसे मारते हैं। और जिस तरीके से टेनिस में बॉल को आपका लॉन टेनिस में बॉल को सर्व किया जाता है, लगभग कुछ इसी उसी तरीके से आप यहाँ पर भी जो है सर्विस वगैरह करते हैं। तो the ball is tossed with fingers left foot forward with weight transferred simultaneously, यानी कि आप अपनी उंगलियों की मदद से बॉल को ऊपर की तरफ में उछालते हैं या फिर बॉल को ऊपर की तरफ में टॉस करते हैं और उसमें उल्टा वाला आपका जो पैर होता है, आपका जो उल्टा पैर होता है वो आगे की तरफ है और वेट लगातार आपके दोनों पैरों के बीच में ट्रांसफर वगैरह होता रहता है। आर्म को आप अच्छे से स्ट्रेच कर लेते हैं और पूरी तरीके से आप स्विंग करते हैं, इस तरीके से स्ट्रेच कर लेते हैं कि इसको पूरी तरह से स्विंग किया जा सके ताकि बॉल को जो है अच्छा खासा एक्सेलरेशन दिया जा सके, अच्छा खासा एक्सेलरेट किया जा सके। अब इस वक्त में जब आप बॉल को छोड़ने के बाद में आप या फिर बॉल को रिलीज करने के बाद में आर्म को पूरी तरह से स्विंग करेंगे, उस वक्त आपकी जो रिस्ट है इसे आप बहुत ज्यादा रिजिड रखते हैं, इसे आप लूज नहीं रखते, नहीं तो फिर दिक्कत हो सकती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्री रिक्विजिट है कि आपको जो आपकी रिस्ट है उसको काफी ज्यादा स्ट्रेच रखना है, उसको काफी ज्यादा रिजिड रखना है और फ्लैट हैंड के साथ में फिर आप जो है फोर आर्म से बॉल को जो है मारते हैं। अब आर्म को जितना हो सके उतना क्विकली आपका एक्सेलरेट करते हुए, आपका रिस्ट को रिजिड रखते हुए आपके पाम से जो है बॉल को हिट किया जाता है। और जब ये प्रोसेस हो रही होती है, जब आप हिट करते हैं तो उस वक्त आप अपने आ, आपका जो बॉडी है उसको आगे की तरफ में मूव करते हैं और आपका जो रियर फुट है, आपका जो रियर फुट है उसकी मदद से आप अपने आप को बैलेंस करते हुए आगे जाते हैं। लगभग कुछ इस तरीके से आपने बॉल को यूं ऊपर उछाला, उसके बाद में आपने बॉल को यूं हाथ से हिट किया है और हिट करते हुए आपका सारा वजन आप आगे की तरफ लाते हुए अपने आप को ऐसे बैलेंस करते हैं। ये जो है प्रक्रिया, इसके थ्रू जो सर्व किया जाता है इसको टेनिस सर्विस या टेनिस सर्व बोला जाता है। और वही चीज़ यहाँ पे दिखाई जा रही है कि इस तरीके से आपने बॉल को ऊपर उठाया, आपका पूरा का पूरा हाथ स्विंग करना है और रिजिड तरीके से जो है आपका ये जो हिस्सा है इतना, इसको एकदम रिजिड रखना है और उसकी मदद से आप इसको हिट करते हैं और बॉल को फिर निकालने के बाद में अपने आप को बैलेंस करने के लिए थोड़ा सा आगे की तरफ में आप मूव करते हैं। ये आपका टेनिस सर्व या फिर टेनिस सर्विस कहलाती है। काफ़ी इफेक्टिव सर्विस है, काफ़ी लोग इसका इस्तेमाल कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफ़ी ज़्यादा किया जाता है, इसको करते हैं। चलें अगले आते हैं पासेस वगैरह। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक बार आपकी सर्विस शुरू हो गई, उसके बाद फिर दोनों टीमें जब रैली में आ जाती हैं, एक दूसरे की तरफ लगातार बॉल को हिट कर रही हैं, तब जो चीज़ की जाती है उसको पास बोला जाता है। तो इसमें से कुछ पासेस हमको देखना है। सबसे पहले आपका under arm pass. The skill is, this skill is used when the ball is below your forehead to receive or, uh, receive a striking ball or a dropped ball. अब अंडर आर्म पास का इस्तेमाल कब किया जाता है, जो मैंने आपको बताया था कि आपके शोल्डर से नीचे जब बॉल आ जाती है या फिर आपके फोरहेड से जब नीचे बॉल निकल के आ जाती है, उसके बाद आप उसे रिसीव कर रहे हैं, चाहे आप उसे इस तरह से हिट करें कि आपका दूसरा प्लेयर उसके बाद जो है उसके पास वो बॉल जाए और वो उसको फिर मा-, मारकर अल्टीमेटली आपके अपोनेंट्स की तरफ भेज सके, या फिर आप उसे इस तरह से हिट करें कि आप ही के हिट की मदद से जो है बॉल फिर आ, आपके, आ, जो नेट है उसके दूसरी तरफ जा सके, जो भी हो। मगर पॉइंट यह है कि आपको आ, ये जो बॉल है वो आपके कंधों के नीचे या फिर आपके फोरहेड के नीचे होनी चाहिए और उसके बाद में आप अगर ये हिट ले रहे हैं तो आ, उस कंडीशन में इसको अंडर आर्म पास बोला जाता है। अब इसी चीज़ को पलट दीजिए कि वो आपके सर के ऊपर से है और उस वक्त अगर आप ये पासेस वगैरह लेंगे तो फिर वो आपका ओवरहेड पास कहलाता है। This skill is used when the ball is high above the player shoulder, head and generally used to receive the, uh, receive the service to to set a ball और रिसीविंग अ लूज क्रॉस बॉल। तो वही अगर आप या तो सर्व कर रहे हैं, सर्विस आप रिसीव कर रहे हैं, या फिर आप फिर से जो है बॉल को अगर आप भेज रहे हैं अपने अपोनेंट की तरफ और उस केस में अगर आपको बॉल को पास करना है मगर बॉल आपके सर के ऊपर है, उसके लिए फिर ओवरहेड पास का इस्तेमाल किया जाता है। तीसरी चीज आती है setup. Setup skill is generally a second contact with the ball in order to set up a spike for another player. Setup का मतलब क्या होता है? सेकंड कॉन्टैक्ट, यानी कि अगर बॉल आपकी तरफ आ रही है और आपने उसको इस तरह से हिट किया है कि वो आपके अपोनेंट की तरफ ना जाके अभी आपके पाले में ही रहेगी, मगर आपका कोई दूसरा प्लेयर जो है अब उसके ऊपर ज्यादा इफेक्टिवली अगर शॉट ले सकता है, सामने वाले की तरफ या तो स्प्लैश कर सकता है या फिर स्पाइक कर सकता है या फिर अटैक कर सकता है। ऐसी परिस्थिति में आपने अब जो ये उसको पूरा मौका बनाकर दिया है, जो पोजिशन और पोस्चर बना बनाकर दिया है, इसको जो है आप सेटअप कहते हैं। मतलब क्या, जैसे लेट्स से कि आपने मेरी तरफ बॉल मारी, अब मेरी टीम का एक प्लेयर जो है उसने बॉल को हिट किया, मगर ऐसे हिट किया कि वो आपकी तरफ नहीं गई, अभी भी वो बॉल मेरे पाले में है। लेट्स से आपने उसको नीचे ग्राउंड की तरफ मारा था, अब उसने मेरे प्लेयर ने हिट कर कर उसकी ट्रेजेक्टरी बदल दी और अब वो वर्टिकली ऊपर की तरफ उठ रही है। इस बीच में अब जो आपका मेरा और ये जो इस बीच में मेरे दूसरे प्लेयर ने पोजीशन बनाकर उसको जमीन पर गिरने से पहले हिट किया, स्प्लैश कर दिया, स्पाइक कर दिया और आपकी तरफ में बॉल को भेज दिया। अब ये जो चीज है इसको जो है सेटअप बोला गया है। ये जो हिट करने के पहले तक की पूरी की पूरी प्रक्रिया थी, आपकी तरफ भेजने के लिए हिट करने की तरफ भेज, आपकी तरफ भेजने के लिए जो हिट करने की प्रक्रिया थी, उसके पहले सारी की सारी जो चीज की गई है इसको क्या बोला जाता है, सेटअप। कि भाई आपने मुझे एक माहौल बनाकर दिया है, सेटअप जो है वो बनाकर दिया है। तो ये चीज जो है सेटअप कहलाती है कि एक बॉल को एक बार इस तरह से हिट करना कि सेकंड टाइम हिट करने के लिए आप एक फेवरेबल पोजीशन में आ जाएं, आपकी टीम का कोई दूसरा प्लेयर उसको सेकंड टाइम जब हिट करे तो उसके पहले वो एक अच्छी स्थिति में है रहे, आपकी बॉल की ट्रेजेक्टरी को इस तरीके से जो है सेट करना, ये आपका सेटअप कहलाता है। ठीक है जी। This skill is used to spike और स्पाइक अ बॉल और drop the ball into the opponent's court. अब इसकी मदद से आप बेसिकली करते ये हो कि आपने बॉल, आप बॉल को स्पाइक कर कर गिराने की कोशिश करते हो या फिर सामने वाले की तरफ में अगर स्पाइक नहीं भी कर रहे हो तो कोर्ट में उसके गिराने की आप कोशिश जो है volleyball को करते हो। ये जो है चीज आपका सेटअप कहलाती है। चलें अगला देखते हैं। ये अंडर आर्म पास की फोटोग्राफ्स वगैरह हैं, ये ओवरहेड पास की फोटोग्राफ्स वगैरह हैं। चलें अब बात करते हैं थोड़ा सा सर्व के बारे में। और तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, सर्व का इस्तेमाल या तो आपका सेट शुरू करने के लिए किया जाता है या फिर आपकी गेम की शुरुआत करने के लिए किया जाता है। बस वही बात यहाँ पे लिखी हुई है कि सर्व क्या होता है, it is used to put the ball into play. आपके बॉल को प्ले में लाने के लिए या फिर आपके गेम को शुरू करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। आप या फिर to start the volley and this skill is solely executed by one player. अब ये जो आपका गेम शुरू होता है, कई बार इसको हम लोग वॉली भी बोलते हैं कि भाई वॉली जो है वो शुरू हो गया है, एंड एक ही प्लेयर जो है जनरली इसको करता है। ये नहीं होता कि आपने सर्व के नाम पे बॉल को कोर्ट, अपने कोर्ट में ही जो है किसी एक पर्टिकुलर प्लेयर की तरफ पास कर दिया फिर वो मार रहा है, ऐसा नहीं होता है। सर्व करते वक्त आपका कोई एक प्लेयर जो है वो बॉल को ऐसे हिट करता है कि बॉल आपका अपोनेंट की तरफ में जाती है नेट वगैरह के ऊपर से, और उसके बाद में आपकी वॉली या फिर आपका जो गेम है वो शुरू हो जाता है। बात हम कर ही चुके हैं सर्व की तीन तरीके का होता है, tennis serve, jump serve and आपका फ्लोटिंग सर्विस वगैरह। मगर सर्व का इस्तेमाल क्या होता है, सर्व का इस्तेमाल आपका गेम शुरू करने के लिए किया जाता है। और ध्यान रखने वाली बात क्या है, इसको पूरी तरीके से एक ही प्लेयर के द्वारा एग्जीक्यूट किया जाता है, एक ही प्लेयर जो है सर्विस वगैरह करता है, दो प्लेयर इसमें सर्व नहीं करते हैं कि एक ही कोर्ट में आपके एक ही टीम के दो प्लेयर ने बॉल को दो बार हिट करके उसके बाद में अपोनेंट की तरफ भेजा, वो सर्विस नहीं कहलाती है, ठीक है। अगर आप एकदम शुरू में करोगे तो फिर ये भी फॉल्ट वगैरह की कैटेगरी में आएगा। बॉल को ऊपर की तरफ में उछालिए, हिट करिए और उसके बाद में आपके अपोनेंट की तरफ भेज दीजिए। कोई एक प्लेयर इस काम को करता है और इस चीज़ को हम लोग सर्विस या, या फिर सर्व करना बोलते हैं। देखें टेनिस सर्विस के बारे में हमने बात करी थी, उसकी फोटोग्राफ मैंने आप लोगों के लिए लगाई है। इस तरह से इसको किया जाता है। एक सर्टेन आपने हाइट तक बॉल को उठाया, अपना हाथ जो है खोल के रखा, एक्सेलरेट किया, बॉल को मारा और आगे की तरफ में आप थोड़ा सा झुक गए अपने आप को बैलेंस करने के लिए। इस तरीके से टेनिस सर्विस किया जाता है। लगभग इसी तरीके से आपकी लॉन टेनिस में भी बॉल सर्व होती है कि आपने ऊपर उठा के फिर रैकेट से मारा और आगे की तरफ में आप झुक जाते हैं। मोर और लेस वही चीज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। देख लें इसे, इसको रोक के भी थोड़ा सा जो है अलग अलग स्टेप्स वगैरह की मदद से बताया गया। इसमें जंप एंड थ्रो वगैरह जो है ये बताया गया। अगला आता है अटैक। अब अटैक की जो स्किल है ये तब इस्तेमाल की जाती है जब आप अपने अपोनेंट की तरफ बॉल को गिराने की कोशिश करते हैं, या फिर यूं बोलूं कि आप जब अपने अपोनेंट के अगेंस्ट में एक पॉइंट स्कोर करने की कोशिश करते हैं, इसके लिए हम लोग अटैक का इस्तेमाल करते हैं। इसमें प्लेयर जो है वो बॉल को इस तरह से हिट करता है कि बॉल जाके आपके, आ, आपके अपोनेंट के जो है ग्राउंड पे गिरे, प्लेइंग कोर्ट पे गिरे और आपको एक पॉइंट वगैरह मिल जाए। अब ये करने के लिए या फिर इसको एग्जीक्यूट करने के लिए आप अपने कोर्ट का फ्रंट जोन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बैक जोन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्रंट जोन और बैक जोन किसकी मदद से हम लोगों ने डिफरेंशिएट किया था, आपकी जो अटैक लाइन है उसकी मदद से। अगर ये आपकी तरफ का कोर्ट है तो उसकी मिड लाइन से तीन मीटर के डिस्टेंस पर जो लाइन है उसको हम लोगों ने अटैक लाइन बोला था। और ये अटैक लाइन से आगे तक का नेट तक का जो हिस्सा है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है आपका फ्रंट जोन और उसके पीछे से आपकी एंड लाइन तक का जो हिस्सा है वो कहलाता है आपका बैक जोन। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये जो फ्रंट आप, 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 अब आप जो अटैक करना चाहते हैं वो चाहें तो आप फ्रंट जोन से भी कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो उसे बैक जोन से भी कर सकते हैं, वॉट एवर द कंडीशन में भी जो आपको ठीक लग रहा हो। मगर अटैक वगैरह कर कर आपके आप एग्जीक्यूट करते हैं अटैक को और इसकी मदद से आप एक पॉइंट स्कोर करने की कोशिश करते हैं। अब जैसे यहाँ पर ये बंदा जो है अच्छी खासी हाइट तक उछलने के बाद में volleyball को कोर्ट में मारने की कोशिश कर रहा है अपने अपोनेंट के। अब सामने वाले डिफेंस वगैरह करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर अगर ये बॉल को मारना चाह रहा है तो इसकी कोशिश है कि बॉल को नीचे की तरफ में जो है मैं ट्रेजेक्टरी दे दूं। अब इससे होगा ये कि इसकी कोशिश है कि ये इसके अपोनेंट की तरफ के कोर्ट में गिरेगी और इससे उसको पॉइंट वगैरह मिलेगा। होता है नहीं होता दैट्स अ डिफरेंट थिंग। ये अगर रोक लेते हैं वो नहीं हो पाएगा, ब्लॉक कर देंगे सारी चीजें। मगर इस तरीके से ये जो चांस लिया जा रहा है आपके फॉरवर्ड एरिया वगैरह से, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है अटैक करना। अब यही चीज अगर पीछे के एरिया से की जाती है, आपकी अटैक लाइन के पीछे से एंड लाइन के बीच में से कहीं से मारी जाती है, तो उसको फिर हम लोग क्या बोल देते हैं, इसको बोल देते हैं हम लोग फिर बैक जोन से अटैक किया जा रहा है। अब इसी चीज को काउंटर करने के लिए जो यहां पर आपको देखने को मिल रहा है अपोनेंट टीम की मदद से, इसको बोला जाता है ब्लॉक करना। अब ये जो ब्लॉक करना है इसी के बारे में थोड़ा सा भी और बात कर लेते हैं। चलें, तो ये एक ऐसी स्किल है जिसमें प्लेयर क्या करता है, आपकी जो अपोजिट टीम का प्लेयर है उसको बॉल हिट करने से रोकने की कोशिश करता है एंड इसके लिए वो ब्लॉक टेक्निक का इस्तेमाल करता है। अपने दोनों हाथों को उठा के, अपने एक हाथ को उठा के, एक से ज्यादा लोग भी खड़े हो सकते हैं इसमें, सिंगल की जगह डबल लोग भी खड़े हो सकते हैं, व्हाटएवर। मगर ऑब्जेक्टिव क्या है कि ये जो आपका सामने वाला बॉल आपके कोर्ट में मारने की कोशिश कर रहा है और एक पॉइंट स्कोर करने की कोशिश कर रहा है, इसको किसी तरीके से रोका जाए और उस पॉइंट को बचाया जाए, उस पॉइंट को होने ना दिया जाए। ये ध्यान रखने वाली बात है, ठीक है जी। अब यहां पर अगर आप स्कोर कर जाते हैं तो उसका मतलब आपका ब्लॉक कामयाब नहीं हुआ, और अगर आप यानी कि आपका जो अपोनेंट अगर स्कोर कर जाता है तो फिर इसका मतलब आपका ब्लॉक कामयाब नहीं हुआ, और अगर अपोनेंट स्कोर नहीं कर पाता इसका मतलब ये हुआ कि आप अगर आप या फिर इस तरह से बोलूं कि अपोनेंट ने हिट किया था और आपने उसको पॉइंट स्कोर नहीं करने दिया, तो ऐसी कंडीशन में आपका जो ब्लॉक है वो कामयाब हो गया, फिर वो सक्सेसफुल हो गया। चलें अब बात करते हैं volleyball में अवार्ड्स वगैरह जो दिए जाते हैं उनके बारे में। तो देखिए बात यह है कि इस गेम को भी बढ़ावा मिले और इस गेम में जो लोग अब लगे हुए हैं, जो अभी कोशिश में लगे हुए हैं कि इस गेम का प्रचार प्रसार किया जाए, हिंदुस्तान इंटरनेशनल लेवल पर इसमें रिप्रेजेंट हो और कहीं पे कुछ आपका कंपटीशन वगैरह हम लोग जीतें और देश का जो है नाम वगैरह हो इस पर्टिकुलर चीज़ में, तो इन सारे लोगों के एफर्ट्स वगैरह को ना सिर्फ रिकॉग्नाइज करने के लिए मगर इनको मोटिवेट करने के लिए भी इंडिया में volleyball वगैरह में भी अवार्ड्स वगैरह दिए जाते हैं। आप चाहे वो प्लेयर्स हों चाहे वो कोचेज हों, सबको मोटिवेट करने के लिए और उनके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अचीवमेंट्स वगैरह जो हैं volleyball में उसका सम्मान करने के लिए अवार्ड्स वगैरह इनको दिए जा दिए जाते हैं।
अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इनको आपका कैश प्राइसेस के साथ में भी ऑनर करती है और साथ ही साथ आपके सर्टिफिकेट्स वगैरह भी जो हैं इनको प्रदान किए जाते हैं इनका रिकॉग्निशन वगैरह देने के लिए कि आप जो एफर्ट्स वगैरह कर रहे हैं। तो टॉम जोसेफ करके आपके एक volleyball प्लेयर रहे हैं, इंडिया के ही हैं, इनको अर्जुन अवार्ड दिया गया था 2014 में। इसी तरीके से जी श्रीधरन हैं, इनको द्रोण इनको द्रोणाचार्य अवार्ड के साथ में ऑनर किया गया था इनके एक्सीलेंट कंट्रीब्यूशन के लिए कोच के तौर पर 2007 में। और भी इसी तरीके के आपके काफ़ी ज़्यादा प्लेयर्स वगैरह लगे हुए हैं इस पर्टिकुलर चीज़ में शामिल हैं जो अपना कंट्रीब्यूशन इस गेम में दे रहे हैं, ना सिर्फ इसके इसमें इंडिया को रिप्रेजेंट करना है एंड साथ ही साथ इसका प्रचार प्रसार में भी जो है काफ़ी लोग लगे हुए हैं। तो एक छोटा सा काम आप लोगों के लिए भी है कि आप लोगों ने इंडिया की अभी जो volleyball टीम के कैप्टन हैं, मैन और मेल और फीमेल दोनों, आपने उनके नाम कमेंट सेक्शन में लिखने हैं और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अभी प्लेयर्स हैं, जो फेमस प्लेयर्स हैं volleyball वगैरह के, इंडियन इंडियन टीम की अगर बात की जाए तो उनके भी नाम वगैरह आपको बताने हैं। इतना जो है आपने सर्च करना है अपनी तरफ से, गूगल करना है और इतना मुझे आपने पता करके हर एक बच्चे ने बताना है। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to end of today's session. आज का जो हमारा सेशन था इसमें हम लोगों ने हमारी क्लास 11th की हेल्थ एंड physical education की जो NCERT की किताब है उसके चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम Team Games है उसके last game that is volleyball, उसके बारे में डिस्कशन वगैरह कर कर ख़त्म किया है। आ, और इसी के साथ में हमारा जो फिफ्थ चैप्टर है वो भी समाप्त होता है। फिफ्थ चैप्टर भी जो है यहीं पर हमारा कंक्लूड होता है। नेक्स्ट जब हमारा सेशन रहेगा तो हम लोग इसके बाद में सिक्स चैप्टर चैप्टर के साथ में बातचीत की अपनी शुरुआत करेंगे और योगा के बारे में जो है या फिर योग के बारे में जो है हमें उस चैप्टर उस चैप्टर में डिस्कशन वगैरह करना है। वो भी अपने आप में इंटरेस्टिंग चैप्टर रहने वाला है। योग के बारे में हम लोग काफ़ी सारी बातें उसमें देखेंगे, मगर वो सारी की सारी बातचीत नेक्स्ट सेशन के लिए। आज का जो सेशन है इसको हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं और इसी के साथ में हमारा जो फिफ्थ चैप्टर है वो भी खत्म होता है। अब समाप्त करने के पहले, सेशन कंक्लूड करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाएँ। जैसा कि मैंने सेशन की शुरुआत में ही आपको बताया था कि यहाँ पर सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है। आ, कई सारे बच्चे ये भी बोलते हैं कि Magnet Brains का जो हमारा चैनल है यूट्यूब पर, उस पर कई बार वीडियोज़ या उसकी प्लेलिस्ट को ढूंढने में थोड़ा सा उनको दिक्कत हो जाती है। वाजिब समस्या है क्योंकि उस पर काफ़ी सारे वीडियोज़ वगैरह डले हुए हैं तो दिक्कत आ जाती होगी। तो उस चीज़ का यहाँ पर खास ध्यान रखा गया है। हर एक आपका जो सब्जेक्ट है उसकी प्लेलिस्ट को, बाकी सारी चीज़ों को यहाँ पे एकदम ऑर्डर्ड फैशन में इस तरह से अरेंज किया गया है कि आपको कभी कोई समस्या ना हो किसी भी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट को ढूंढने में, किसी भी आपके आपको जो इंटरेस्ट का चैप्टर है या वीडियो है उसको सर्च करने में। तो जब आप Magnet Brains की वेबसाइट पर आते हैं, आप ये देखते हैं कि यहाँ पर सारा का सारा जो क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट है एकदम ऑर्डर्ड फैशन में अरेंज किया गया है। जैसे कि CBSE kindergarten to class twelfth English medium का कंटेंट एकदम अलग रखा गया है।
सीबीटी का कंटेंट एकदम अलग रखा गया है, हिंदी मीडियम का कंटेंट सीबीएसई में अलग है। इसके अलावा जो आपके स्टेट बोर्ड्स होते हैं, यूपी बोर्ड हो गया, बिहार बोर्ड हो गया और जो दूसरे आपके बोर्ड्स वगैरह हैं, उनका कंटेंट एकदम अलग रखा गया है एक दूसरे से कि कोई मिक्सअप ना हो, कोई कंफ्यूजन ना हो। अगर आपको इसके अलावा आईआईटी जेई का पढ़ना है, उसका कंटेंट एकदम अलग है। कॉम्पिटिशन्स के लिए अगर आप पढ़ना चाहते हैं वेरियस एग्जामिनेशंस का, उसका कंटेंट एकदम अलग है। तो अलग अलग आपके एग्जामिनेशंस वगैरह का कंटेंट अलग अलग जो है रखा गया है। अब जो भी कंटेंट आप पढ़ना चाहते हैं, जिस भी चीज़ में आप इंटरेस्टेड हैं, आपने आके करना सिर्फ इतना सा है वेबसाइट पर कि उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे अगर सपोज कर लें कि आपको CBSE kindergarten to class twelfth English medium का कंटेंट पढ़ना है, आप इसके ऊपर क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आइकॉन जो है लाल हो जाएगा, रेड हो जाएगा और उसके बाद में इसका जो सारा का सारा कंटेंट है वो आपके सामने निकल कर आना शुरू हो जाएगा। अब जैसे ही आपने CBSE kindergarten to class twelfth English medium पे क्लिक किया तो किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ तक का जो भी कंटेंट है अलॉन्ग विद एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और एग्जाम्पलर एक्स्ट्रा लर्निंग, सारी चीजें आपके सामने निकल कर आ जाएंगी। अब इसमें जो भी कंटेंट आप पढ़ना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करें। जो भी क्लास का कंटेंट आप पढ़ना चाहते हैं, लेट्स से अगर आपको क्लास 11 का कंटेंट पढ़ना है तो इस पर क्लिक करें। जैसे ही क्लास 11 का कंटेंट पे आप क्लिक करेंगे तो उसका आइकॉन रेड हो जाएगा और क्लास 11 के सारे कोर्सेज आपके सामने आ जाएंगे। यही बात आपका क्लास ट्वेल्थ के साथ में है कि आपने क्लास ट्वेल्थ पे अगर क्लिक किया तो क्लास ट्वेल्थ के आइकॉन्स जो हैं वो रेड हो जाएंगे और क्लास ट्वेल्थ के सारे सब्जेक्ट्स या सारे के सारे कोर्सेज आपके सामने आ जाएंगे। क्लास टेंथ, नाइन्थ, एट, सेवन सबके साथ में यही बात है। जो भी क्लास पे आप क्लिक करें, क्लिक करेंगे उसका सारा का सारा कंटेंट आपके सामने निकल कर आ जाएगा। आप क्लास 11 का लेट से आपने क्लिक किया है और क्लास 11 के सारे कोर्सेज आपके सामने आ गए हैं। साइंस के सब्जेक्ट्स हो गए, ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स हो गए, आर्ट्स के सब्जेक्ट्स हो गए, कॉमर्स के सब्जेक्ट्स हो गए, सारे आपके सामने निकल कर आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, साइंस के सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, इकोनॉमी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, आपके ये ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट देखने को मिल रहे हैं। इसी तरह से दूसरे सब्जेक्ट्स वगैरह भी आपके सामने आएंगे। अब इसमें जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करें। लेट्स से अगर आपने हेल्थ एंड Physical Education पर क्लिक किया या कोई और सब्जेक्ट पर क्लिक किया, सोशोलॉजी पे किया, इकोनॉमिक्स पे किया, मैथ्स पे किया, फिजिक्स पे किया, तो उसका फिर कंटेंट आपके सामने निकल कर आ जाएगा। सबसे पहले आपको सिलेबस ओवरव्यू देखने को मिलेगा और उसके बाद में चैप्टर वन से लेके जो भी उसका लास्ट चैप्टर है वहां तक का उसका सारा का सारा कंटेंट एकदम ऑर्डर्ड तरीके से यहाँ पर अरेंज्ड है। अब जो भी आप पढ़ना चाहते हैं, जो भी सब आप चैप्टर या फिर देखना चाहते हैं, जहां से भी आप शुरू करना चाहते हैं, आप शुरू कर सकते हैं। आप सिलेबस ओवरव्यू से भी शुरू करके एकदम एंड तक जा सकते हैं। कहीं पे बीच में पढ़ रहे हो, third chapter, fourth chapter, fifth chapter, उस पर जाके डायरेक्ट आप क्लिक कर सकते हैं। कंटेंट आपके सामने आ जाएगा और उसको आप डायरेक्टली एक्सेस करना शुरू कर सकते हैं। जितना चाहें उतना ज़्यादा पढ़ सकते हैं, जब तक चाहें तब तक पढ़ सकते हैं। किसी तरीके का कोई हिडन या अदरवाइज कोई भी चार्जेस आपको देने की ज़रूरत नहीं है। सारा का सारा content exclusively free of cost है, at your disposal, at for your access. आप इसका जब तक चाहें उतना इस्तेमाल करें, जितना चाहें उतना इफेक्टिवली इस्तेमाल करें, जितना अच्छे से हो सके अपने एग्जामिनेशन को की तैयारी इसको लेके करें एंड अच्छे से अच्छा स्कोर करें। साथ ही साथ मैं आपको ये भी गुजारिश करना चाहूँगा, ये भी मेरी इल्तिजा आप लोगों से रहेगी कि इस पर्टिकुलर वेंचर के बारे में ज्ञान शेयर करने की जो हमारी ये मुहिम है, ये जो मोमेंट है, इसके बारे में जितना हो सके उतना ज़्यादा प्रचार प्रसार करें। वो लोग जिनको इसकी ज़रूरत है मगर जो इससे अनभिज्ञ हैं, जो इसके बारे में भी जानते नहीं हैं, उन तक भी इसके बारे में आप जो है इन्फॉर्मेशन वगैरह पहुँचाएँ एंड दूसरों की भी जो है अगर आप हेल्प कर सकते हैं तो करें। Magnet Brains के वॉलंटियर बने, दूसरों तक Magnet Brains के बारे में, Magnet Brains के वेंचर के बारे में जो है आप जितना हो सके इसका प्रचार प्रसार करें, खुद भी फ़ायदा उठाएं, दूसरों को दूसरों तक भी इसका जो है बेनिफिट्स वगैरह पहुंचाएं। एंड लास्टली एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंटली तरक्की करते रहें, अच्छा करते रहें ज़िंदगी में और आगे बढ़ते रहें। इसी नोट पे I would be calling it the day and would be taking your leave now. आपसे इजाज़त चाहेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जिसमें हम लोग class 11th health and physical education के हमारे इस डिस्कशन को कंटिन्यू रखेंगे और इसका जो नेक्स्ट सेशन है इसके उस, उसमें हम लोग इसके नेक्स्ट चैप्टर के साथ में अपने डिस्कशन की शुरुआत करेंगे। चलें, so on this note calling it the day and concluding the lecture. अपना बहुत ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, हंसते मुस्कुराते रहें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। थैंक यू, जय हिंद।